Hey everyone, this is Shweta, welcome to UPSC वाला। वापस आ गए हम आपके लिए एक नया सेशन लेके और आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे art and culture का next most important chapter, chapter number five, जहां पर हम जानने वाले हैं पहाड़ी चित्रकला शैली के बारे में। ठीक है, ऑलरेडी हमारे काफ़ी सारे सेशंस हो चुके। देखो, अगर मैं art and culture की बात करूं तो जो हमारा इलेवेंथ क्लास का हमने फाइन आर्ट का पार्ट वन पढ़ा था वो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ग्यारह क्लास वाला जो इलेवेंथ क्लास का फाइन आर्ट का बुक है उसको आपको बहुत अच्छे से करना है। ठीक है, इवन आप लोग जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाएंगे, प्रीलिम्स के लगाइए चाहे मेंस के लगाइए, उसमें से भी आपको काफ़ी कुछ कंटेंट मिल जाएगा। ठीक है, पार्ट टू की अगर मैं बात करूँ तो ये जो पार्ट टू है ना ट्वेल्थ क्लास का फाइन आर्ट, बेसिकली इसमें क्या है कि आपका रीजनल लेवल पर चीज चीज़ों को ज़्यादा डिस्कस किया है। जैसे हम पढ़ कर आए क्या, मुगल चित्रकला शैली, दक्कन चित्रकला शैली, पहाड़ी चित्रकला शैली, राजस्थानी चित्रकला शैली। ठीक है, तो वो पर्टिकुलर किसी क्षेत्र की या किसी एम्परर की बात कर रहा है। ठीक है, तो इस वजह से यहाँ पर जैसे राजस्थानी चित्रकला शैली है, अब वो अगर आप में से कोई बच्चा <coughs> सॉरी अगर आप में से कोई बच्चा आरएएस का एग्जाम दे रहा है, राजस्थान पीसीएस, तब तो उसका थोड़ा सा इंपॉर्टेंस है, लेकिन जैसे वही पहाड़ी चित्रकला शैली है, दक्कनी चित्रकला शैली है, छोटे स्तर पर तो दिखाई दे सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बोलेंगे। लेकिन क्योंकि हम art and culture का NCERT कवर करें इसलिए हम कोई चैप्टर स्किप नहीं करेंगे। ठीक है, पहाड़ी चित्रकला शैली में बेसिकली तीन तरह के चित्रकला शैली की बात करेगा। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, इन्हीं क्षेत्रों में तीन तरह की चित्रकला शैली डेवलप होंगी। तो उनके बारे में हमें थोड़ा थोड़ा बस जानकर आगे बढ़ जाना है। ठीक है, बहुत डिटेल में जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और आ, आ, बस उतना ही पढ़ लीजिएगा, इतना इनफ है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी आप में से जो भी बच्चे यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, आप इन कोर्सेज को देख सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। One year, two year, three year plan, तो जो भी आपको ठीक लगे, आपकी जो भी स्ट्रेटेजी हो। कई बच्चे ग्रेजुएशन में अभी हैं तो आने वाले दो साल बाद एग्जाम देने वाले हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका फाइनल ईयर हो चुका है, नेक्स्ट ईयर अटेम्प्ट देना चाहते हैं, और कुछ हैं जो ऑलरेडी प्रिपरेशन की जोन में है लेकिन फिर भी उनको कुछ क्लैरिटी नहीं है, कंसेप्चुअल चीज़ें थोड़ी वीक रह गई हैं। तो आप अपने हिसाब से कब आपको एग्जाम देना है उस हिसाब से बैच को ज्वाइन करिएगा। इसलिए क्योंकि आ, अच्छा क्या रहता है कि हम प्रिपरेशन का जो फॉर्मेट है उससे जुड़े रहे जब तक हम एग्जाम नहीं दे रहे हैं, है ना। तो अगर आप कोचिंग से जुड़े हुए हैं या टेस्ट सीरीज से जुड़े हुए हैं तो लगातार आप उस प्रिपरेशन वाले जोन में रहते हैं। आप कोचिंग भी नहीं है आपका, कोई टेस्ट सीरीज भी नहीं है, तो फिर आप सेल्फ स्टडी के थ्रू जब प्रिपरेशन करते हैं तो कई बार वहाँ पर हम ब्लैंक हो जाते हैं। तो किसी न किसी वे में अपने आप को प्रिपरेशन से जोड़े रखिए, टेस्ट सीरीज तो एटलीस्ट करते ही रहिए। और ट्वेंटी सिक्स ऑफ मे को आपका यूपीएससी सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स का एग्जाम है, उसको ध्यान में रखते हुए ये कोर्स लॉन्च किया गया है। ये केवल आपका टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करा रहा है और प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से टेस्ट सीरीज का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, तो प्लीज़ आप लोग टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ। मार्केट में बुक्स अवेलेबल रहती हैं, उनको ले लीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करिए। uh, इसके अलावा जब भी आप कोई टॉपिक करें किसी भी सब्जेक्ट का, प्लीज़ टॉपिक के क्वेश्चंस देखिए कि पहले क्या पूछा गया है। इंटरनेट पे कोई क्वेश्चन अवेलेबल है तो उसको देखिए। जितना ज़्यादा क्वेश्चंस लगाएंगे यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से, स्टेट पीसेस का मत लगाइएगा, थोड़ा वो अलग जोन में चलता है। तो ऐसा ही कुछ हमने भी यहाँ पर प्लान किया है। हमारा जो प्लेटफॉर्म है वो आपके लिए लेकर आए टेस्ट सीरीज। अराउंड 3500 क्वेश्चंस यहाँ पर हम आपके कवर करने वाले हैं। 3500 क्वेश्चंस को 3500 क्वेश्चंस मत देखिए, टॉपिक देखिए। तो हर एक क्वेश्चन को करते हुए आपका एक टॉपिक प्रिपेयर होता है। और जब भी आप टेस्ट सीरीज दें, प्लीज़ हर क्वेश्चन को करने के बाद से जब भी आप रिवीजन कर रहे हैं तो उन टॉपिक्स को हाईलाइट कर लीजिए जो टेस्ट में पूछा गया था, उसको उसी समय जाके रिवीजन दे दीजिए। तो इससे टॉपिक्स हमारे बेसिकली प्रिपेयर होते हैं। कई बच्चे सोचते हैं टेस्ट मतलब नंबर्स लाने हैं अच्छे हमें, नहीं, टेस्ट का तभी यूज़ है जब आप टेस्ट देने के बाद से जितने क्वेश्चंस आए हैं उनको जाके वापस रिवाइज करिए, उन टॉपिक्स में कोई डाउट है तो उसको देखिए, क्योंकि टेस्ट में इंपॉर्टेंट चीज़ें ही पूछी जाती है। ठीक है, चलो अभी आ जाते हैं डायरेक्ट हम हमारे चैप्टर पर। क्या बोल रहा है ये पहाड़ी चित्रकला शैली चैप्टर वैसे बहुत बड़ा है, 15-16 पेजेस के अराउंड, उतना डिटेल में हमें नहीं जाना, हम अपने काम काम की चीज़ें देखते हुए बाकी हम आगे बढ़ जाएंगे। क्या बोल रहा है ये राइटर, पहाड़ी चित्रकला शैली, थोड़ा सा हेडिंग डाल लेते हैं यहाँ पर, पहाड़ी चित्रकला शैली, एक सेकेंड, पहाड़ी चित्रकला शैली, ठीक है। अब ये इसमें क्या बात बोलने की कोशिश कर रहे हैं पहले हम समझते हैं, फिर ये तीन टाइप के आपको चित्रकला शैली के बारे में बताएगा। बोल रहे हैं पर्वतीय क्षेत्र में विकसित विकसित चित्रकला को पहाड़ी चित्रकला शैली के नाम से जाना जाता है। जो भी पर्वतीय क्षेत्र में विकसित होगा, नाम से ही पता लगा रहा लग रहा है पहाड़ी चित्रकला शैली। जैसे आपने पढ़ा था दक्कन के बारे में, तो क्या है, दक्कन वाले रीजन की बात कर रहा होगा वो, ठीक है। लेकिन हम पहाड़ी चित्रकला शैली तो बोल रहे हैं कि पहाड़ी क्षेत्र से संबंधित होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जम्मू एंड कश्मीर अभी तो आपका यूटी में कन्वर्ट हो चुका है, जे एंड के, लद्दाख है ना, पहले एक ही था जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। इधर आ जाओ हिमाचल प्रदेश, इधर आ जाइए, उसके बाद उत्तराखंड दिखाई दे रहा है, फिर बीच में नेपाल, इधर आ जाओ सिक्किम दिखाई दे रहा है। ये पूरा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, असम, मेघालय, त्रिपुरा, ठीक है। तो ये हमारे सारे हिली रीजन्स हैं जो मैंने अभी आपको डिस्कस करा। यहाँ पर जो स्पेसिफिक बात कर रहे हैं ना पहाड़ी चित्रकला शैली, वो इन्हीं क्षेत्रों से संबंधित है, लेकिन ये दो ही क्षेत्रों को ज़्यादा हाईलाइट करेगा, एक जम्मू एंड कश्मीर और दूसरा हिमाचल प्रदेश। समझ में आ गया? तो यहाँ पर जो पहाड़ी चित्र <coughs> <coughs> सॉरी, यहाँ पर जिस पहाड़ी चित्रकला शैली के बारे में बात करने वाला है वो आपका जम्मू एंड कश्मीर और हिमाचल प्रदेश से संबद्ध रहने वाला है। सभी के समझ में आ गया? तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि पहाड़ी चित्रकला शैली क्या होती है, जो पहाड़ी क्षेत्रों में, पर्वतीय क्षेत्रों में विकसित होती है। सत्रहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य यहाँ पर इसका विकास हुआ है। अब ये जो टर्म्स है ना, ये बहुत जरूरी होता है। मैंने पहले ही बताया तक टाइम पीरियड आपको पता होना चाहिए। तो क्या बोल रहा है, कब से लेकर कब तक, सत्रहवीं से लेकर उन्नीसवीं शताब्दी तक, ठीक है, उन्नीसवीं सदी तक। तो सत्रहवीं से उन्नीसवीं, सत्रहवीं का मतलब क्या हो गया, सोलह सौ एक से लेकर, और उन्नीसवीं का क्या मतलब हो गया, उन्नीस सौ तक का जो टाइम पीरियड है, अठारह सौ एक से लेकर उन्नीस सौ, ये पूरा जो टाइम पीरियड है ना, सोलह सौ से उन्नीस सौ, सोलह सौ पूरा, फिर सत्रह सौ, फिर अठारह सौ, उन्नीस सौ, ये जो टाइम पीरियड था लगभग चार सौ साल का, इस टाइम पीरियड में हमें पहाड़ी चित्रकला शैली का विकास दिखाई देता है। तो थोड़ा सा टाइम पीरियड अगर आप नोटिस करें तो बोल रहे हैं कि सोलहवीं शताब्दी यानी कि पंद्रह सौ एक से सोलह सौ तक का जो टाइम पीरियड है, तो सोलहवीं शताब्दी का मतलब कितना लेट ये डेवलप हो रहा है, समझ में आ रहा है आपको? पंद्रह सौ एक यानी कि आपका सल्तनत काल खत्म हो चुका है, मुगल्स की शुरुआत होगी, सल्तनत काल पंद्रह सौ छब्बीस में फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के साथ एंड हो जाएगा। तो बेसिकली ये पहाड़ी चित्रकला शैली का प्रभाव कब हमें दिखाई देता है, जब यहाँ पर हमें भारत में उत्तरी क्षेत्र में कौन रूल करते हुए दिखाई देते हैं बच्चों, मुगल्स रूल करते हुए दिखाई देते हैं। सभी के समझ में आ गया। दूसरा आगे आप देखते हैं कि यहाँ पर इस क्षेत्र में जो पहाड़ी क्षेत्र की बात करें, इसके कुछ हिस्से पर आगे हमें कौन कौन सा आ, कौन से लोगों का रूल दिखाई देता है, पंजाब क्षेत्र में हम देखते हैं रणजीत सिंह जो है उसका रूल हमें यहाँ पर दिखाई देता है। तो बेसिकली ये जो क्षेत्र है ना, इससे संलग्न क्षेत्र हमें मुगल्स का और ये पंजाब क्षेत्र दिखाई देता है, ठीक है। तो इस चित्रकला शैली जहाँ पर ये डेवलप हो रही है और जिस टाइम पीरियड में डेवलप हो रही है उसके पैरेलली हमें नॉर्थ में मुगल्स दिखाई दे रहे हैं और नॉर्थ वेस्टर्न वाले रीजन में पंजाब वाला जो क्षेत्र है वहां पर हमें सिख साम्राज्य दिखाई दे रहा है। सभी के समझ में आ गया? तो नॉर्थ में मुगल्स और इधर चले जाओ तो हमें आ, सिख राज्य दिखाई दे रहा है। डन। तो ये तो पैरेलल हमने डिस्कस कर लिया टाइम पीरियड, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बोल रहा है कि ये विकसित कहाँ पर हुई थी, बसोह बसोहली, गुलेर, कांगड़ा, कुल्लू, चंबा, मनकोट, नूरपुर, मंडी, बिलासपुर, जम्मू और पश्चिम हिमालय के अन्य पहाड़ी शहर जो थे जहाँ पर इस चित्रकला का विकास हुआ था। और ये जो बुक है वो आपको केवल तीन क्षेत्रों की बात करने वाला है, बसोहली, गुलेर और कांगड़ा। तो अभी जब हम इसको स्टडी करने वाले तो हम इन तीन पर ही आ, घूमते रहेंगे। कौन कौन सा, बसोहली चित्रकला, ठीक है, दूसरा यहाँ पर बात कर रहा है गुलेर और तीसरा कांगड़ा, ठीक है। तो बसोहली और गुलेर और तीसरा हो जाएगा आपका कांगड़ा, ठीक है। बेसिकली इस क्षेत्र में जो पहाड़ी चित्रकला का विकास हुआ था उसके नाम पर इसका नाम पड़ जाता है। बसोहली पहाड़ी चित्रकला, गुलेर वाला हो गया, कांगड़ा वाला हो गया, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर लोकेशन बता रहा है कि पहाड़ी क्षेत्रों में किन किन जगह पर इसका विकास हुआ था। फिर राइटर ने बताया इन क्षेत्रों पर विकास हुआ था, लेकिन आगे जब आप बुक में बढ़ेंगे तो आपको इसी के चारों ओर घूमते हुए नजर आएंगे, बसोहली, गुलेर और कांगड़ा, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, बोल रहा है ये ये सभी क्षेत्र पहाड़ी चित्रकला शैली के अंतर्गत आते हैं, यानी ये वो सारी लोकेशंस हैं जहां पर इस चित्रकला शैली का विकास हुआ। बहुत ज्यादा काम का नहीं है। बसोहली से आरंभ हुई अपरिष्कृत अत्यलंकृत, ये टर्म थोड़ा सा समझिएगा, अपरिष्कृत। तो बोल रहा है कि जो पहाड़ी चित्रकला शैली है इसका आरंभ कहाँ से होता है? आरंभ होता है बसोहली से। और बोल रहा है जब ये आरंभ हुई थी पहला पहली बार हमें ये पहाड़ी चित्रकला दिखाई देती है जब, तो ये काफी अपरिष्कृत थी। अपरिष्कृत का मतलब है कि बहुत अच्छे लेवल की चित्रकारी नहीं थी। जब बसोहली में पहली बार इस पहाड़ी चित्रकारी की शुरुआत हुई, पहाड़ी चित्रकारी मतलब जो रीजनल लेवल पर चित्रकारों को संरक्षण दिया जा रहा था, तो इनिशियली ये बहुत अच्छी चित्रकारी नहीं थी। तो ये शुरुआत में, जहां शुरुआत कहाँ से होता, बसोहली से अपरिष्कृत अत्यलंकृत थी, है ना। आ, गुलेर और आरंभिक कांगड़ा दौर से होते हुए भारतीय कला में अत्यंत उत्कृष्ट और परिष्कृत कांगड़ा शैली के रूप में उभर कर आई। तो यहाँ से आरंभ है और यहाँ पर हमें इसका परिष्कृत रूप दिखाई देता है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर कैसी थी ये, यहाँ पर थी ये अपरिष्कृत रूप में हमें दिखाई देती है क्योंकि यहाँ से आरंभ हुआ है और बाद में धीरे धीरे ये क्या हो गई थी, बहुत ज़्यादा डेवलप हो गई थी, ठीक है। समझ में आ गया। तो ये जो बुक है ना वो आपको ऐसे ही घुमाएगा, इस बुक में आपको यहाँ से स्टार्ट कराया जाएगा, फिर यहाँ ले जाया जाएगा और फिर यहाँ की चित्रकला शैली पे ले जाएगा जो बहुत ही डेवलप लेवल की थी। ओके, चलो आगे बढ़ जाते हैं। मुगल, दक्कनी और राजस्थानी चित्रकला जो आप ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हैं, तो मुगल, दक्कनी, राजस्थानी चित्रकला की स्पष्ट शैलीगत विशिष्ट पहचान से भिन्न पहाड़ी चित्रकला अपनी क्षेत्रीय विभाजन की चुनौतियों को प्रदर्शित करती है। थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना है, हम इसके पहले भी कुछ चित्रकला के बारे में पढ़ कर आए, जैसे मुगल चित्रकला, मुगल लघु चित्रकारी के बारे में आपने पढ़ा, आपने दक्कनी चित्रकला के बारे में पढ़ा, राजस्थानी चित्रकला के बारे में पढ़ा। तो बोल रहे कि ये जब चित्रकलाएं की हम डिस्कस करते हैं इसी के पैरेलल जो डेवलप हुई है इसी टाइम पीरियड में, तो बोल रहे हैं कि उससे अलग इसकी अपनी एक विशिष्ट पहचान है। समझ में आ गया। तो ये जो मुगल चित्रकारी है या फिर राजस्थानी या फिर दक्कनी चित्रकला, उससे अलग ये अपनी विशिष्ट पहचान संजोए हुए है। लेकिन इसके बावजूद दिक्कत क्या आती है, तो बोल रहा है कि प्रॉब्लम यहाँ पर है, कहाँ पर है कि क्षेत्रीय विभाजन की चुनौतियों को प्रदर्शित करती है। क्षेत्रीय विभाजन की चुनौती का मतलब है कि इस पहाड़ी चित्रकला में इतने छोटे-छोटे से चेंजेस, चेंजेस है, वेरिएशन है कि आप इसको डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते वहाँ पर जहाँ पर ये ओरिजिन हुआ है। जब हम पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा इसमें सिमिलैरिटीज दिखाई देती है। एक चित्रकला शैली है लेकिन उस चित्रकला शैली में भी हमें विभाजन करने में काफ़ी तकलीफ होती है, ठीक है। बस इतना कुछ खास नहीं है, आगे बढ़ जाते हैं। हालांकि ऊपर उल्लिखित सभी केंद्रों में सटीक विशेषताओं के साथ प्रकृति, स्थापत्य, विशिष्ट अलंकारित चेहरे, पहनावे, किसी रंग विशेष की प्राथमिकता और ऐसी अनेक विशेषताएं प्रदर्शित किए गए हैं। तो कुल मिला के ये बोल रहा है कि पहाड़ी चित्रकला शैली की अपनी विशिष्टताएं हैं, लेकिन अपनी विशिष्टताओं के साथ जो क्षेत्रीय विविधता है ना, मतलब उसी क्षेत्र में जो अलग-अलग चित्रकारी उभर रही है उसमें डिफ्रेंशिएट करना थोड़ा सा टफ है। लेकिन फिर भी हर एक क्षेत्र की जो पहाड़ी चित्रकला शैली है उसने कुछ अपनी आ, आ, जो यूनिक चीज़ें हैं उसको आइडेंटिफाई किया हुआ है। जैसे अलंकारित चेहरे, पहनावा, किसी रंग विशेष की प्राथमिकता, इस क्षेत्र में इन रंगों का ज़्यादा प्रयोग कर रहा है, इस क्षेत्र में इन रंगों का ज़्यादा प्रयोग कर रहा है। तो बोल रहा है कि इतने सारे क्षेत्रों में जो पहाड़ी चित्रकला शैली उभरते हुए दिखाई दी है, इनमें बहुत ज़्यादा आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते। थोड़ा बहुत डिफ्रेंशिएट करते हुए ही हमने इसको बेसिकली बसोहली, गुलेर और कांगड़ा चित्रकला शैली में डिवाइड करा है इस किताब में, जिसे आप पढ़ेंगे। उन्होंने आवश्यक अंतर को स्थापित नहीं किया, बहुत ज़्यादा डिफरेंस हमें नहीं दिखाई दे रहा पहाड़ी चित्रकला शैली में क्षेत्रीय स्तर पर, ठीक है। और ना ही ये सभी अपनी विशिष्ट पहचान के साथ एक शैली के रूप में विकसित हुई, इसलिए दिनांकित सामग्री के अभाव के कारण एक सूचित वर्गीकरण नहीं हो सकता है। जैसे आपने मुगल चित्रकला शैली पढ़ा तो मुगल चित्रकला शैली को हमने कैसे डिवाइड किया था, हमने उसको डिवाइड करने के लिए रूलर्स का सहारा लिया कि सबसे पहले बाबर था, उसके टाइम पीरियड में किस तरह की लघु चित्रकारी विकसित हुई थी, फिर हुमायूं के टाइम पीरियड में, फिर अकबर के टाइम पीरियड में, है ना, जहांगीर है, शाहजहां है, औरंगजेब के टाइम पीरियड में डिक्लाइन चालू हो जाता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा संरक्षण नहीं दे रहा था। बोल रहे यहाँ पर वो वर्गीकरण संभव नहीं हो पाता है क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। पहाड़ी चित्रकला शैली में थोड़े बहुत डिफरेंस ही हमें दिखाई देते, तो वो हमारे लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है उनको वर्गीकृत करना, है ना। आगे बोल रहा है पहाड़ी चित्रकला शैली का उद्भव अभी तक बहुत स्पष्ट नहीं है, मतलब इसके बारे में थोड़ा सा डिस्प्यूट हमें दिखाई देता है। शोधकर्ता लगातार इसके उद्भव और प्रभाव की विवेचना करते नहीं है, लेकिन एग्जैक्टली इसका ओरिजिन जो है उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा हमें डिबेट दिखते हैं। यह व्यापक रूप से स्वीकारा गया कि मुगल और राजस्थानी चित्रकला शैली पहाड़ी क्षेत्रों में प्रांतीय मुगल शैली और राजस्थानी राजसी दरबार के पहाड़ी राजाओं के साथ पारिवारिक संबंधों के उदाहरण स्वरूप जानी जाती है। बोल रहे कि हमको एग्जैक्ट तो नहीं पता है कि इसका ओरिजिन कब हो रहा है, कैसे हो रहा है, लेकिन हम जरूर बोल सकते हैं कि इस पर प्रभाव है किसका, मुगल कालीन चित्रकला शैली, क्योंकि मुगल्स के पैरेलल ही है ना, बोल रहे हैं ना सोलहवीं शताब्दी पंद्रह सौ एक, पंद्रह सौ छब्बीस में मुगल्स की एंट्री हो जा रही है और उसके पैरेलल राजस्थानी चित्रकला शैली का भी विकास हो रहा है, क्योंकि मुगल्स के पैरेलल, सल्तनत काल के पैरेलल हमें राजपूत स्टेट्स काफ़ी सारे दिखाई देते हैं। तो हमें एग्जैक्ट तो नहीं पता लगता है इस चित्रकला शैली का विकास, उसके सॉरी इस चित्रकला शैली के उद्भव के बारे में अलग-अलग राइटर्स जो है इस बारे में विवेचना करते हैं, लेकिन हाँ हम ये जरूर बोल सकते हैं कि मुगल और राजस्थानी चित्रकला शैली का इस पर काफ़ी कुछ प्रा, प्र, पर प्रभाव रहा है, क्योंकि इनके बीच में लगातार संबंध स्थापित किए जाते रहे हैं। ठीक है, अब बोल रहा है चमकीली चटक स्पष्ट बसोहली शैली साधारणतः शुरुआती प्रचलित चित्रात्मक भाषा के रूप में पहचानी जाती है। इनिशियली जो पहाड़ी चित्रकला शैली है उसको हम किस नाम से जानते हैं, बसोहली चित्रकला शैली, जो पहाड़ में ही बसोहली, बसोहली कहाँ दिखाई देता है, जम्मू कश्मीर में। तो बोल रहे हैं कि जम्मू कश्मीर का जो बसोहली वाला क्षेत्र है वहां पर सबसे पहले हमें इस चित्रकला का विकास दिखाई देता है। और वहां पर चित्रकला के विकास में हम देखते हैं कि इनिशियली ये लोग चटक रंगों का प्रयोग करते थे, है ना, बहुत हाईलाइटेड कलर्स यूज करते थे। पहाड़ी शैली के प्रसिद्ध अध्येताओं में से एक बी एन गोस्वामी ने, इनका नाम बहुत बार आप पढ़ेंगे इस किताब में, बी एन गोस्वामी ने सरल सादगीपूर्ण बसोहली शैली को गीतात्मक काव्य और परिष्कृत कांगड़ा शैली का रूप देने के लिए उस प्रतिभाशाली कलाकार परिवार को श्रेय दिया है जिन्होंने अपनी विद्वता के दृष्टिकोण से इसे आकार दिया है। अब बोल रहे हैं कि इसके बारे में जो हमें पता लग रहा है उसमें उसमें किसका इंपॉर्टेंट रोल है, एक सेकंड रुकिएगा, ओके, बोल रहे हैं इसके बारे में जो हमें पता लग रहा है उसमें किसका इंपॉर्टेंट रोल है, तो बात कर रही है किसका, पहाड़ी शैली के प्रसिद्ध अध्येता हैं जिनमें से एक है कौन, बी एन गोस्वामी। बोल रहे गोस्वामी बताते हैं कि जो आ, आपका बसोहली चित्रकला शैली है, ये बसोहली चित्रकला शैली आ, के बारे में बताते हैं कि इसका विकास किसने किया, मतलब कौन सा ऐसा परिवार था जिसने बसोहली चित्रकला शैली पर काम किया। ये जो बसोहली में चित्रकला पनप रही है, इस चित्रकला के पनप में पनपने में किसका योगदान था। गोस्वामी का मत था कि पंडित शिव, आगे हम इनका नाम पढ़ेंगे, का परिवार ही मुख्यतः पहाड़ी चित्रकला की श्रृंखला बनाने के लिए उत्तरदायी था। तो जो बी एन गोस्वामी हैं, यहाँ पे थोड़ा सा पॉइंट लिख लेते हैं, अभी स्टार्ट नहीं हुआ ये, क्या बात कर रहे हैं बी एन गोस्वामी।
के अनुसार ये बोलते हैं कि इसका जो ओरिजिन है ना, या इसके पर, इसको परिपक्व करने में किसका इंपॉर्टेंट रोल है, तो वो इनके अनुसार शिव या फिर शिव जो बोलते थे, शिव का परिवार ही मुख्यतः पहाड़ी चित्रकला की श्रृंखला बनाने के लिए उत्तरदायी था। ऐसा गोस्वामी का कहना था कि बी एन गोस्वामी ने बोला कि जो शिव है, पंडित शिव के परिवार का पहाड़ी चित्रकला शैली में, पहाड़ी चित्रकला शैली में महत्वपूर्ण योगदान, महत्वपूर्ण योगदान, ठीक है, ये ऐसा बोलते हैं। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, उनका यह भी तर्क था किनका, गोस्वामी का, कि क्षेत्रों के आधार पर पहाड़ी चित्रकला की पहचान करना भ्रामक हो सकता है। जैसे अभी आपने पढ़ा ना, बसोहली हो गया, कांगड़ा हो गया, तो बोले कि क्षेत्रों के आधार पर अगर आप पहाड़ी चित्रकला शैली को आइडेंटिफाई करने लग जाए कि यहाँ पर इस तरह की, यहाँ पर इस तरह की, तो बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट नहीं है, तो वो थोड़ा सा भ्रामक हो सकता है, आपको समझने में दिक्कत हो सकती है, ठीक है, क्योंकि राजनीतिक सीमाएं हमेशा बहुत अनिश्चित होती थी। पहाड़ी क्षेत्रों में भी कोई राजा रूल कर रहा है, छोटे छोटे हमें राज्य दिखाई देते हैं, उनका क्षेत्र कभी उसने दूसरे रीजन को कॉन्कर करके जीत लिया, फिर उसने वापस दूसरे राजा ने अपने क्षेत्र को जीत लिया, तो बोल रहे कि सीमाएं बहुत ज़्यादा निश्चित नहीं थी। जब सीमाएं निश्चित नहीं थी तो क्षेत्रीय आधार पे अगर आप उसको आइडेंटिफाई करना चाहते हैं वो बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाता है, भ्रामक हो जाता है, ठीक है। यही तर्क राजस्थानी शैली के लिए भी सत्य है कि सिर्फ क्षेत्रीयता को श्रेय देना अस्पष्टता दिखाता है क्षेत्रीय स्तर पर, क्योंकि देखा था ना हमने बूंदी कोटा से अलग होके फिर वहां पर एक अलग चित्रकला शैली का विकास दिया, लेकिन इनिशियली जो चित्रकला शैली थी उसका उस पर प्रभाव दिखाई देता है बूंदी पर कोटा चित्रकला शैली का। तो बोल रहे कि क्षेत्रीय आधार पे अगर आप पहाड़ी चित्रकला शैली को डिफाइन करना चाहोगे तो वो थोड़ा सा टफ हो जाता है, क्योंकि क्षेत्र कभी भी फिक्स नहीं था, क्षेत्र की जो बाउंड्रीज है वो चेंज हो रही थी, ठीक है, बस यही बताया गया है यहाँ पर। आगे बोलते हैं, शोधकर्ता यह मानते हैं कि 18वीं शताब्दी के आरंभ में पंडित शिव परिवार और अन्य कलाकारों की रचना शैली बसोहली शैली के पर्याय बन गए थे। ये जो पंडित शिव का परिवार है, ये जिस तरह की चित्रकला का विकास कर रहे थे, इसी चित्रकला को हम बसोहली चित्रकला शैली के रूप में जानेंगे। जबकि 18वीं शताब्दी के मध्य में उन्होंने इस शैली को कांगड़ा के आरंभिक दौर से इसके चरम तक रूपांतरित किया और बाद में बसोहली चित्रकला शैली थोड़ा सा डेवलप होती है और डेवलप होके जब यही चित्रकला शैली कांगड़ा में फलती फूलती है तो इसे ही हमने क्या बोला, कांगड़ा चित्रकला शैली के रूप में जाना। तो शुरुआत किसने किया था? पंडित शिव के परिवार ने, ऐसा बोला जाता है। आगे बोल रहे इस अचानक परिवर्तन और प्रयोगात्मक आरंभ ने पहाड़ी केंद्रों से संबद्ध अनेक शैलीगत विकास का सृजन किया और ये ही विभिन्न कलाकार परिवारों द्वारा मुगल शैली के उदाहरणों से पहाड़ी राज्यों को परिचित करने के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। अचानक इन चित्रों के उद्गम से, चाहे वो शासक, कलाकारों, व्यापारियों या ऐसी कोई संस्था या घटना के कारण विकसित हुआ हो, कलाकार प्रभावित हुए और उनकी चित्रकला की भाषा पर गहरा प्रभाव पड़ा। बोल रहे हैं कि ये जो बसोहली चित्रकला शैली से हम डेवलप स्टेज में जाते हैं कांगड़ा चित्रकला शैली पे, इन पे दूसरी चीज़ों का भी प्रभाव पड़ा होगा, तभी अचानक से कुछ चेंजेस आए। बसोहली चित्रकला शैली आरंभिक रूप में बहुत अपरिष्कृत थी, लेकिन वही कांगड़ा चित्रकला शैली को देखते हैं वो बहुत परिपक्व परिष्कृत थी। तो नो डाउट काफ़ी सारी चीज़ों का इस पर इम्पैक्ट पड़ा होगा, कोई बड़ी घटना घटी होगी या फिर मुगल्स का इम्पैक्ट, जो मुगल चित्रकला शैली उसका प्रभाव पड़ा होगा, व्यापारियों के आने जाने का प्रभाव पड़ा होगा। तो कई चीज़ों का मिला जुला सम्मिलित प्रभाव हमें दिखाई देता है बसोहली से कांगड़ा शैली के रूप में उसको डेवलप होने को, ठीक है। अधिकांश विद्वान इस परिकल्पना पर विवाद करते हैं कि अचानक परिवर्तन की शुरुआत मुगल चित्रशाली के प्रवास, मुगल मुगल चित्रशाला के प्रवासी कलाकारों से हुई, क्योंकि यहाँ पर राइटर बोल रहा है कि ये जो अचानक से कांगड़ा चित्रकला शैली इतनी डेवलप होते हुए दिखाई देती है, इसमें मुगल चित्रकला शैली का प्रभाव हो सकता है। बहुत सारे मुगल चित्रकार यहाँ से मूव कर गए हों मुगल रीजन से वहाँ पर, और उन्होंने उसका प्रभाव डाला। तो कई सारे ऐसे भी राइटर्स हैं जिनका कहना है कि नहीं, बहुत सारे शोधकर्ता हैं जिनका कहना है कि नहीं, मुगल चित्र चित्रकला के प्रभाव की, सॉरी, मुगल चित्रकारों के प्रभाव की वजह से कांगड़ा चित्रशाला डेवलप नहीं हुई है। कई लोग इसको नकार देते हैं। गोस्वामी के अनुसार पहाड़ी कलाकारों के चित्रों में नैसर्गिक शैली की मनोहारिता के प्रति संवेदनशीलता जागृत हुई। सादृश्य के आधार पर की गई संरचनाओं में कुछ चित्रों में सुसज्जित हाशिए दिखाई देते हैं। इन चित्रों की विषय वस्तु में दैनंदिन तथा राजाओं के जीवन से संबंधित महत्वपूर्ण समारोह। अब बोल रहे हैं ये किस तरह की चित्रकारी करते थे, तो गोस्वामी बता रहे हैं ये लोग, इनकी चित्रकारी जनरली क्या होती थी, राजा के जीवन से संबंधित महत्वपूर्ण घटना या समारोह को ये लोग दर्शाते थे। महिला कृतियों में नवीनता और आदर्श चेहरे का चित्रण, यानी महिलाओं के आकृतियों को बहुत ही आदर्श रूप में डिफाइन किया जाता था। ये सब कांगड़ा शैली के डेवलप स्टेज की चित्रकारी में दिखाई देते थे, जो हमारे किसी काम का अभी नहीं है, क्योंकि मैं आपको आगे डिटेल से कांगड़ा शैली पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। अब ये तो था एक इंट्रो टाइप का, जैसे ही किताब में चैप्टर स्टार्ट होता है वो बड़ी बड़ी कहानियाँ कहता है, तो बस उसने कहानी में आपको बताया पहाड़ी चित्रकला शैली का विकास कब से कब तक, 16 से लेकर 19 तक लेकर बहुत सारे छोटे छोटे क्षेत्रों में इस चित्रकला शैली का विकास होता है। हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट होगा वो बसोहली, गुलेर और कांगड़ा चित्रकला शैली, क्योंकि इनमें थोड़ा सा आप डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं। बाकी जो क्षेत्रीय चित्रकला शैली थी पहाड़ी चित्रकला शैली के अंतर्गत जो आती है उसमें डिफ्रेंशिएट करना थोड़ा सा दिक्कत था, क्योंकि बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं दिखाई देता। दूसरा, बाउंड्री वाइज भी थोड़ा सा हमारे लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जा रही थी चीज़ें, क्योंकि बाउंड्री फिक्स नहीं थी, मूव कर रही थी, यानी कि राजा दूसरे के क्षेत्र को कभी कब्जा लेते थे, कभी अपना क्षेत्र हार जाते थे। तो इनमें ही हम मेजर डिफरेंस पाते हैं। ये जो है यहाँ से शुरुआत होती है आरंभिक चरण की, ये जो है वो परिपक्व चरण के रूप में हमें दिखाई देता है। इसकी पहाड़ी चित्रकला शैली का आरंभ कहाँ से हुआ वो हमें बहुत एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन बी एन गोस्वामी जो है इसका श्रेय पंडित शिव के परिवार को देते हैं कि इनके द्वारा इनिशियली जो चित्रकला का विकास किया गया वही था बसोहली चित्रकला शैली, जिसमें अन्य क्षेत्रीय चित्रकला शैली का प्रभाव हुआ, जैसे आ, मुगल्स या राजस्थान या व्यापारियों के आने जाने से कुछ चेंजेस हुए और उस चेंजेस की वजह से एक विकसित पहाड़ी चित्रकला शैली कांगड़ा चित्रकला शैली के रूप में हमें दिखाई देती। तो वन बाय वन ये तीनों को यहाँ पर डिफाइन करने वाला है। तो जो हमारे काम का उतना थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं, अभी तक काफ़ी कुछ तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि कितना इंपॉर्टेंट है। तो पहले हम डालते हैं बसोहली चित्रकला शैली, ठीक है। तो फर्स्ट हेडिंग डाल लीजिए आप लोग, बसोहली चित्रकला शैली। अब देखो कुछ बच्चे बोलते हैं मैडम ये लिखवाया मत करो। देखो art and culture में मुझे नहीं पता इसका पीपीटी क्या ही काम का है। इसका पीपीटी अगर मैं बना कर लाऊं ना तो ओवरऑल तीन पेज का भी नहीं बनेगा, ठीक है। अब वो तीन पेज की पीपीटी से आपको कुछ समझ नहीं आएगा, आपको लगेगा कि भैया इतना बड़ा चैप्टर था ये तो, क्योंकि इसमें इतनी सारी चीज़ें बता रखी हैं जो कि एक स्टोरी बोल सकते हैं या जस्ट एक भूमिका बांध रहा है, उसको हम पीपीटी में कन्वर्ट करेंगे तीन पेज का भी नहीं आएगा। जो हमारे काम की चीज़ है वो तो एक पेज की भी नहीं है, एक ही पेज की होगी मुश्किल से आधे पेज की। तो इस वजह से मैं पूरा पढ़ा देती हूँ ताकि आप पढ़ते जब रीडिंग लगाओगे तो थोड़ी सी चीज़ें समझ में आएंगी, है ना। फैक्ट बहुत कम है, डेटा बहुत कम है, लेकिन वो चीज़ें समझ में आएंगी और कोई स्टोरी भी नहीं है जो हम क्लास में लिखवा सकें। तो इस वजह से मैं art and culture अब जो है, पहले तो हमने करा ही पीपीटी पे क्योंकि वहाँ चीज़ें थोड़ी सी थी, यहाँ पर नहीं मतलब बनता, इसलिए मैं डायरेक्ट ही पढ़ा देती हूँ आपको, ठीक है। तो हेडिंग डाल लीजिए बसोहली चित्रकला शैली। जितना काम का होगा इसमें से हम कंटेंट ले लेंगे। बसोहली चित्रकला शैली क्या बता रहा है इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। बोल रहा है पहाड़ी राज्य का पहला प्रभावशाली कला का उदाहरण बसोहली से मिलता है। मतलब पहाड़ी क्षेत्र का जो पहला प्रभावकारी कला, मतलब जो हमें प्रभावशाली कला दिखाई देती है, जो कला अपना एक रूप धारण किए हुए थी, तो वो हमें बसोहली शैली के रूप में दिखाई देता है। तो पहला एवं प्रभावकारी कला, पहाड़ी क्षेत्र का पहला और प्रभावकारी कला, प्रभावकारी कला हमें कौन दिखाई देता है? बसोहली कला के रूप में दिखाई देता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सिक्सटीन सेवेंटी एट से सिक्सटीन नाइन्टी फाइव टाइम पीरियड देख लीजिए, कौन सी सत्रहवीं शताब्दी की बात कर रहा है। तो बोल रहे हैं कि सिक्सटीन सेवेंटी एट से सिक्सटीन नाइन्टी फाइव तक प्रबुद्ध राजा कृपाल पाल ने इस राज्य पर शासन किया था। ये बसोहली एक क्षेत्र है जम्मू एंड कश्मीर में। बोल रहे ये जो क्षेत्र था ना, यहाँ पर हमें एक रूलर दिखाई देता, उस रूलर का क्या नाम था? कृपाल पाल।
उसके शासनकाल में बसोहली एक विशेष और प्रभावशाली शैली के रूप में विकसित हुई। तो ये जो चित्रकला शैली है वो किसके टाइम पीरियड में और कब विकसित हुई, तो 1680 से पंचानवे के आसपास हम राजा कृपाल पाल के टाइम पीरियड में इसका विकास देख रहे हैं, ठीक है। राजा कृपाल पाल, राजा कृपाल पाल जो इस क्षेत्र का रूलर था, आप अप्रोक्स याद करिए 1680 से लेके पंचानवे तक, ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर बोल रहा है प्रभावी प्राथमिक रंग, इस चित्रकला शैली की विशेषता क्या है? इसमें प्राथमिक रंगों का प्रयोग किया जा सकता है। आप सभी को पता है प्राथमिक रंग, गौड़ रंग क्या होते हैं, तो इनमें प्राथमिक रंगों का प्रयोग किया जा रहा था। उष्ण पीली रंगत लिए हुए पृष्ठभूमि, एक पिक्चर भी होगा शायद, मैं आपको दिखा दूंगी अभी, एक सेकेंड रुकिए, यहीं कहीं होगा। ओके, ये देखिए, इस वाले पिक्चर को देखिएगा तो आपको समझ में आएगा। तो बोल रहा है कि उष्ण पीली रंगत लिए हुए पृष्ठभूमि, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है येलो कलर का, तो ये यही बोल रहा है कि उष्ण, ओके, उष्ण पीली, उष्ण पीली रंगत लिए हुए पृष्ठभूमि, उच्च क्षितिज रेखा, आप ऊपर में देख रहे हैं काफी गैप देकर उच्च क्षितिज रेखा हमें दिखाई दे रही है इस चित्रकला शैली में। प्रकृति का शैलीगत दृश्यांकन उब, दृश्यांकन उभरे हुए श्वेत रंग का अनुकरण यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बैकग्राउंड देखिए इसका, बहुत ज़्यादा इस तरह का वाइट जैसे पर्ल्स होते हैं, मोतियों का रंग, वैसा सा इसको दिखाया गया है। तो उभरा हुआ श्वेत रंग जो है वो हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ थी बसोहली चित्रकला शैली में, वो क्या था? जेवरात को चित्रित करने के लिए छोटे चमकीले हरे कीट पंखों के अंश का प्रयोग। जो ज्वेलरी ये लोग कैरी करते थे तो उस ज्वेलरी को दर्शाने के लिए बेसिकली इनके इनके द्वारा क्या यूज़ किया जाता था, ये यूज़ करते थे कि छोटे जो कीट पतंग होते थे हरे रंग के, उनके पंख जैसे होते थे ना, उन दिखा रहे हैं कि उनके पंखों के जेवरात बनाए जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि जेवरात को चित्रित करने के लिए छोटे चमकीले हरे कीट पंखों के अंश का मतलब उस उसका प्रयोग किया जा रहा है उनको चित्रित करने के लिए, मतलब जो आप बोल सकते हैं ना एक टूल, टूल के फॉर्म में यूज किया जा रहा है, जैसे ब्रश वगैरह होते हैं। तो जेवरात को चित्रित करने के लिए छोटे चमकीले हरे कीट पंखों के अंश का प्रयोग और पन्ना के प्रभाव का अनुकरण, इनके चमकीले रंग और लालित्य। थोड़ा सा ये पिक्चर को देख लीजिए, ज़्यादातर ये क्या बोल रहा है कि एक पृष्ठभूमि लिए हुए उभरता हुआ येलो कलर हो जाएगा, बैकग्राउंड में वाइट कलर, उच्च क्षितिज रेखा हो जाएंगे, प्रकृति का समायोजन किस तरीके से किया जा रहा है वो सब यहाँ पर दर्शाया गया है, और किस तरह के कीट के पंखों का प्रयोग किया जा रहा है जेवरातों को चित्रित करने के लिए, ठीक है। अब आगे बढ़ जाते हैं, क्या बोल रहे हैं, इनके चमकीले रंग और लालित्य ने पश्चिम भारत की चौर पंचाशिका समूह की चित्रकला के सौंदर्य को साझा किया। अभी आप थोड़ी देर में देखेंगे चौर पंचाशिका समूह चित्रकला चित्र चित्रकला के बारे में, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि ये जो इनके चमकीले रंग और लालित्य, जिस तरह के ये ब्राइट कलर्स का यूज कर रहे हैं, दिखाई दे रहा होगा ना, बहुत ज़्यादा ब्राइट चमकीले कलर्स दिखाई दे रहे हैं, चाहे आप ये टील कलर की बात करें, येलो कलर की बात करें, तो बोला कि जो ये चमकीले रंग का प्रयोग करें ना, वो किसको शो कर रहा है, पश्चिम भारत में जो चौर पंचाशिका समूह की चित्रशाला है, सॉरी चित्रकला है, उसको दर्शा रहा है। मतलब उस तरीके का प्रभाव इसके चमकीले रंग में दिखाई दे रहा है। अभी हम थोड़ी देर बाद इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा ये पॉइंट्स जो है वो यहाँ पर लिख लीजिए कि इस इस चित्रकला शैली, बसोहली चित्रकला शैली की क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो इसमें हमें दिखाई देता है प्राथमिक रंगों का प्रयोग, उष्ण पीली रंगत लिए हुए पृष्ठभूमि दिखाई देती है, प्राथमिक रंग, प्राथमिक रंग, उष्ण पीली पृष्ठभूमि, उष्ण पीली पृष्ठभूमि, सॉरी उष्ण पीली रंगत लिए हुए इसका बैकग्राउंड हमें दिखाई देता है, उष्ण पीली रंगत लिए हुए किस तरह का बैकग्राउंड दिखाई देता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो क्या बोल रहा है, व्हाइट कलर, उभरे हुए श्वेत रंग का अनुकरण करता है बैकग्राउंड में, ठीक है, के साथ पृष्ठभूमि उभरे श्वेत रंग का, सॉरी उभरे श्वेत रंग का अनुकरण, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या पॉइंट बोल रहा है, आ, प्रकृति का शैलीगत दृश्यांकन, उच्च क्षितिज रेखा, उच्च क्षितिज रेखा और प्रकृति का सॉरी प्रकृति का प्रकृति का शैलीगत दृश्यांकन, ठीक है। एक चीज और ये लोग क्या कर रहे हैं, जेवरों को दर्शाने के लिए कीट के पंखों का प्रयोग, जेवरात के चित्रांकन के लिए किसका प्रयोग कर रहे हैं, हरे कीट के पंखों का प्रयोग। अब देखो ये बहुत ज़्यादा काम की तो है नहीं, लेकिन जब हम पढ़ ही रहे हैं <coughs> सॉरी, या तो हम चैप्टर स्किप करते हैं, अब जब पढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। बसोहली चित्रकला शैली जो है उसको आप डिफाइन कर सकते हैं दो चार पॉइंट्स में, किस राजा के टाइम पीरियड में डेवलप हो रहा है, क्या क्या उसकी अपनी एक आइडेंटिटी को वो लिए हुए है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, फिर बोल रहा है बसोहली शैली की सबसे महत्वपूर्ण चारित्रिक विशेषताएं, सॉरी ओके, तो आगे क्या बोल रहा है, भानुदत्त की रास मंजरी बसोहली कलाकारों का सबसे प्रचलित विषय है। ये सब हम ऑलरेडी पढ़कर आ चुके हैं। तो ये बोल रहे हैं कि किन विषयों पर चित्र बनाया जाता था। जैसे होता है ना कि आप राजा के दरबार की चित्रकारी कर रहे हैं, रामायण की चित्रकारी कर रहे हैं, भागवत की चित्रकारी, यानी उस किताब में जो लिखा है उसको चित्र के रूप में उकेर रहे हैं। तो बोल रहे हैं कि बसोहली चित्रकला शैली के जो चित्रकार थे उनका जो महत्वपूर्ण विषय होता था वो किस पर चित्रकारी कर रहे थे, भानुदत्त की किताब रास मंजरी, ये बसोहली कलाकारों का सबसे प्रचलित विषय था। तो विषय में याद रखना है, विषय इनका क्या था, प्रचलित विषय जिस पर ये लोग कलाकारी कर रहे थे। <coughs> सॉरी, भानुदत्त की रास मंजरी, ये इनका एक महत्वपूर्ण विषय था। सब्जेक्ट आपको पता होना चाहिए, जैसे मुगल्स किस तरह के विषयों पर चित्रकारी करते थे, ज़्यादातर दरबारी दृश्यों को दर्शाते थे, है ना, प्रकृति का सजीवित चित्रण करते थे, ठीक है। इसके अलावा सन 1694-95 में तरखान देवीदास ने अपने संरक्षक राजा कृपाल पाल के लिए चित्रों का आलीशान श्रृंखला बनाया। अब बोल रहे हैं कि ये तो आपने देखा कृपाल पाल के टाइम पीरियड में संरक्षण दे रहा चित्र चित्रकारों को, वो बोल रहे यहाँ पर एक चित्रकार का भी जिक्र कर दिया जिसका नाम था तरखान। बोल रहे तरखान देवीदास ने जिसका संरक्षण कौन हुआ था, यहाँ का राजा था राजा कृपाल पाल। तो राजा कृपाल पाल के लिए जो उसका चित्रकार था जिसका नाम था तरखान देवीदास, उसने बहुत सारे चित्र बनाए। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है, तरखान देवीदास इसके टाइम पीरियड में हमें दिखाई दे रहा है, इसके टाइम पीरियड में तरखान देवीदास ये चित्रकार है, ठीक है, ध्यान रखना ये क्या है, चित्रकार है जिसको इसने संरक्षण दिया और इसने इसके लिए अपने राजा के लिए बहुत सारे चित्रों की श्रृंखला बनाई। भागवत पुराण और रागमाला चित्रकला के अन्य प्रसिद्ध विषय रहे हैं। इसके अलावा भागवत पुराण सभी को पता होगा भागवत के बारे में। रागमाला चित्रकला हम और पहले पढ़ चुके हैं, राग और रागिनी, जिसमें जो राग है उसमें राग मेल को रिप्रेजेंट करता है, रागिनी फीमेल को रिप्रेजेंट करते हैं, ऑलरेडी हम पढ़कर आ चुके हैं। तो भागवत पुराण, भागवत पुराण और क्या हो जाएगा, रागमाला। ये जो है इनके महत्वपूर्ण विषय रहे हैं जिन पर ये लोग चित्रकारी कर रहे थे। कौन से? इस चित्रशा इस चित्रकला के जो भी चित्रकार थे। कलाकारों ने स्थानीय राजाओं के छवि चित्रण के साथ साथ उनकी पत्नी, दरबारी, ज्योतिष, वैद्य, गणिका अन्य का भी चित्रण किया है। तो ये तो महत्वपूर्ण विषय थे। इसके अलावा अन्य विषय में क्या था? अन्य विषय में जो स्थानीय राजा थे उनकी छवि का चित्रण, यानी छवि मतलब राजाओं की आकृति बनाना, उन, उनका पेंटिंग करना, ठीक है। तो छवि चित्रण के साथ साथ अन्य जो है दरबार से संबंधित विषयों पर भी इनके द्वारा चित्रकारी की जा रही है। तो प्रचलित विषय में तो ये हो गए। अन्य विषय में, अन्य विषय में हमें क्या दिखाई देते हैं? क्षेत्रीय, सॉरी, अन्य विषय में क्षेत्रीय राजाओं के छवि चित्रण, दरबारी, दरबारियों के चित्र बनते हुए हमें यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो बेसिक बेसिक से पॉइंट्स थे जो हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया। थोड़ा सा आगे पढ़ लेते हैं। <coughs> ओके, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, ये सब भी आपको इसी चित्रकला का हिस्सा दिखाई दे रहा है। बसोहली चित्रशाला के कलाकार धीरे धीरे अन्य पहाड़ी राज्य चंबा, कुल्लू इन सब में मूव करके गए और बसोहली शैली को स्थानीय रूपांतरण के साथ सृजित किया। जब यहाँ के चित्रकार दूसरी जगह पर मूव करते हैं तो जब वो वहाँ मूव करेंगे तो वहाँ का जो लोकल आर्ट होगा उसको इसमें ऐड कर लेते हैं और चित्रकला का ही एक और विकसित रूप हमें दिखाई देता है। आ, फिर बोल रहा है सन 1690 से 1730 की अवधि में चित्रों की एक नवीन शैली जिसे गुलेर कांगड़ा के रूप में हम जानते हैं वो विकसित होती है। तो बसोहली वैसे भी इनिशियल चित्रकला शैली थी, पहाड़ी चित्रकला शैली का। बाद में अन्य जो क्षेत्रीय तत्वों को समाहित करते हुए चित्रकला का विकसित रूप दिखाई देता है उसको हम गुलेर कांगड़ा के रूप में बोलते हैं, जिसके बारे में अभी मैं नहीं लिखवाऊंगी। इस समय काल में कलाकारों ने प्रयोगशीलता, तात्कालिक प्रदर्शन में आसक्त होकर अंततः कांगड़ा शैली का विकास किया। फिर बस यही बता रहा है कि जो बसोहली शैली है धीरे धीरे अन्य क्षेत्रों में भी प्रसारित होते गई। जैसे जैसे चित्रकार यहाँ से मूव करेंगे दूसरी जगह पर भी ये चित्र ये चित्र का चित्रकला का विकास होगा। संस्कृत महाकाव्य रामायण बसोहली के साथ साथ कुल्लू के कलाकारों का भी पसंदीदा विषय रहा है। तो बोल रहा है कि बसोहली चित्रकला शैली में आपको रामायण भी विषय के रूप में दिखाई दे रहा है। तो भागवत को पुराण जैसे लिखा था वैसे ही यहाँ पर रामायण भी लिख दीजिए कि रामायण के भी जो दृश्य है ना वो इसके चित्रकारों को काफी पसंद था। और यह जो श्रृंखला होती थी, जैसे रामायण पूरी की पूरी है, रामायण की पूरी कहानी को चित्रों के रूप में जो चित्रित किया जाता था उस चित्र की श्रृंखला के लिए एक टर्म यूज किया जाता था जिसे शांगरी कहते थे। तो यह श्रृंखला शांगरी नाम से जानी जाती है, जो कुल्लू के राजकीय परिवार के निवास की एक शाखा थी, जो इस श्रृंखला के संरक्षक और प्रारंभ में इसके शामिल थे। कौन सी श्रृंखला के? ये जो आपका रामायण महाकाव्य श्रृंखला थी इसके, ठीक है। कुल्लू के कलाकारों के ये चित्र बसोहली और बिलासपुर शैली के अलग अलग अंदाज से प्रभावित हुए हैं। तो बस यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि इस, कि इसकी जो श्रृंखला है वो किस नाम से जानते हैं, उसे शांगरी कहा जाता है। तो बस बेसिकली बसोहली के बाद ये चित्रकला शैली कांग, कुल्लू, कांगड़ा अन्य क्षेत्रों में भी धीरे धीरे विकसित होते हुए दिखाई देता है, ठीक है। शांगरी रामायण के अयोध्या कांड पर आधारित एक चित्र में राम अपनी भार्य सीता, अब इसको थोड़ा सा समझना, इसको लिखने की जरूरत नहीं है। शांगरी क्या है? तो हमारा जो आ, हमारे जो एक एपिक है नॉर्थ इंडिया का महाकाव्य जिसका नाम है रामायण, रामायण के चित्रों की श्रृंखला को या रामायण की कहानी के चित्रों को की जो श्रृंखला है उसे शांगरी के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पे राइटर बोल रहा है कि शांगरी रामायण के अयोध्या कांड पर आधारित एक चित्र में शांगरी जो है, जिसमें रामायण में एक एक सीन है जिसे हम अयोध्या कांड कह रहे हैं, उसका एक चित्र बनाया गया। उस चित्र में राम अपनी भार्या सीता और भ्राता लक्ष्मण के साथ वनवास जाने के लिए अयोध्या छोड़ने की तैयारी कर रहे हैं। उस शांगरी चित्रकला में एक श्रृंखला दिखाई दे रही है जिसमें बता रहे, दिखा रहे, एक दृश्य दिखा रहे दिखा रहे जिसको अयोध्या कांड बोल रहे हैं कि किस तरह राम सीता और आ, आ, क्या बोलते हैं लक्ष्मण के साथ में वनवास जाने की तैयारी कर रहे हैं। अब जब वनवास जा रहे हैं, सन, वनवास जा रहे हैं, सन्यासी का जीवन व्यतीत करेंगे, तो उस क्षण में आप जो भी आपके राज पोशाक होते थे, गहने आभूषण, वो सब त्याग करोगे ना, तो उसी दृश्य को दर्शाया गया है जहां राम धैर्य के साथ अपने अधिकार की सभी वस्तुएं देने में लिप्त हैं। जो भी उनके पास चीजें थी वो सब वो दान दे रहे हैं। राम के अनुरोध पर राम ने ये बात लक्ष्मण को बोली, क्योंकि लक्ष्मण भी साथ जाना चाह रहे थे कि आप भी अपनी ये वस्तुएं दान दे दें। तो राम के अनुरोध पर भ्राता लक्ष्मण अपनी वस्तुओं को उतार रहे हैं और लोगों की भीड़ अपने दानशील प्रिय राम के अमूल्य जेवर, हजारों गाय और अन्य जेवरात को ग्रहण करने के लिए एकत्रित हो रही है। लगातार लोग आ रहे हैं और जो भी राम के पास में, लक्ष्मण के पास में वस्तु है वो सब वो दान दे रहे हैं, क्योंकि अब वो जा रहे हैं किस पे, वनवास पे जा रहे हैं। चित्र के बाएं तरफ दो राजकुमार सीता के साथ कालीन पे खड़े चित्रित हो चित्र चित्रित हैं, जहां दान लेने के लिए भीड़ उनकी ओर बढ़ी। ये चित्र के बारे में दर्शा रहा है कि किस तरह कालीन पे एक तरफ सीता है, सीता के साथ दो राजकुमार राम और लक्ष्मण दान दे रहे हैं और पूरी की पूरी भीड़ है जो कि दान लेने के लिए एकत्रित है और इस दान में गाय बछड़ों का भी दान दिया जा रहा है। तो वो जानवरों के चेहरे पे असमंजस का भाव दिखाया गया है, जानवरों को पता नहीं लग रहा है ये हो क्या रहा है, तो वो इस चित्र में दर्शाया जा रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर यही बोल रहा है, ये देखिए कि किस तरह, ये देखो ये वनवास के लिए निकलेंगे, जहाँ पर इनको इनके गुरु ऋषि विश्वामित्र का अनुसरण करते हुए राम लक्ष्मण हमें दिखाई देते इस चित्र में, ठीक है। आगे बोल रहा है कि आ, ओके, आगे बोल रहा है कि कलाकार ने बहुत, मतलब वो जो एक अयोध्या कांड को चित्रित किया है वो अपने आप में बहुत यूनिक है, ठीक है, उसके बारे में बस यहाँ पर दर्शाया गया है। फिर बोल रहा है कलाकार ने बहुत ही सावधानी पूर्वक अलग-अलग व्यक्ति, बैरागी, ब्राह्मण, दरबारी, सामान्य व्यक्ति, राजकीय परिवार के सेवक, सबको, मतलब एक चित्र है, उस चित्र में आप पूरा एक सीन क्रिएट कर रहे हो, है ना, तो उसमें कलाकार के बहुत ज़्यादा कला की निपुणता दिखाई देती कि अलग-अलग सबके हाव भाव, भंगिमा, सबको कैसे दर्शाना है, ठीक है। गलीचे पर सोने के सिक्कों के ढेर, वस्त्र आभूषण विपुल मात्रा में प्रदर्शित किए गए हैं। गाय बछड़े अवसर को समझ नहीं पा रहे, बस, बस ये दृश्य बता रहा है कि कैसे कालीन है, उस पर खूब सारा सोना, खूब सारा जेवर, बहुत सारे कपड़े, क्योंकि दान दे रहे हैं अपनी वस्तुओं को, और वो यहाँ पर बिखरे पड़े हैं। गाय बछड़े जिनको दान दिया जा रहा है उनको समझ नहीं आ रहा है क्या चल रहा है, तो वो समझ नहीं पा रहे, ऐसा उनके चेहरे पे भाव भंगिमा दिखाई गई। उनकी निगाहें स्थिर और गर्दन ऊंची है तथा मुंह खुले हुए कि ये क्या हो रहा है भाई। परिस्थिति की गंभीरता विभिन्न भाव भंगिमाओं से प्रदर्शित हो रही है, मतलब कि एक वो माहौल है, उस माहौल को दर्शाना कि हम वनवास पर जा रहे हैं, तो उस समय जो परिस्थिति की गंभीरता है वो यहाँ के चित्रकारों ने, बसोहली के चित्रकार जो है वो उभा निखारते हुए नजर आ रहे हैं। वो भी किसमें, शांगरी की जो हम बात करें, जो हमें कुल्लू में विकसित हुए होते हुए दिखाई दे रही है। तो राम की शांत परंतु मृद मुस्कुराहट, कि वनवास पे जा रहे हैं, शांत है लेकिन वो चेहरे पे मुस्कुराहट वो दिखाई दे रहा है। आतुर भाव लिए हुए लक्ष्मण, बहुत ही ज्यादा लक्ष्मण जो है उस समय जो उनका एक आतुर भाव था वो दर्शाया जा रहा है। आशंकित सीता और ब्राह्मण जो भिक्षा पाने की इच्छा रखते किंतु प्रसन्न नहीं है, और अन्य लोग अविश्वसनीयता और कृतज्ञता के भाव दिखाई दे रहे हैं, एक आभार प्रकट कर रहे हैं अपने राजा के लिए। उत्कृष्ट प्रभाव प्रदर्शित करने की अनुदान भूति के साथ कलाकार ने राम द्वारा पकड़े पारदर्शी वस्त्र, ब्राह्मणों की दाढ़ी एवं तिलक, गहने, शास्त्रों का रमणीय अंकन, ये सब एक उस भावभंगिमा से दर्शाने का कार्य हमें इस शांगरी में दिखाई देता है अयोध्या कांड के रूप में। ठीक है, सभी के समझ में आ गया। चलो, इसी श्रृंखला का एक अन्य चित्र जिसमें राम और लक्ष्मण गुरु विश्वामित्र के साथ, अभी हमने वो चित्र देखा कि राम है, लक्ष्मण है, आगे गुरु विश्वामित्र है, उनका वो अनुसरण कर रहे हैं और ये उनका अनुसरण करते हुए वन की तरफ जा रहे हैं। ये चित्र ये दर्शा रहा है कि किस तरह राम और लक्ष्मण उन राक्षसों का अंत करने जा रहे हैं जो राक्षस संत सन्यासी लोगों के जो भी होता है उनको परेशान करते हैं या उनके जो भी पूजा व्यवस्था होती है उसको भंग करने की कोशिश करते हैं। उस सीन को दर्शा रहा है कि श्रृंखला का एक अन्य चित्र जिसमें राम और लक्ष्मण गुरु विश्वामित्र के साथ जो राक्षसों, जो तपस्वियों की तपस्या और धार्मिक अनुष्ठानों में हस्तक्षेप करते हैं कि जो लोग भी तप करते हैं उनके धार्मिक अनुष्ठान में ऐसे राक्षस जो हस्तक्षेप करते हैं उनके नाश के लिए वन की तरफ मूव कर रहे हैं। इस चित्र का एक रोचक तथ्य है, कलाकार ने भारी शरीर वाले जानवरों को, मतलब उस पिक्चर के बारे में बता रहे हैं जो अभी हम देख रहे हैं, अभी देख कर आए थे कि भाई राम और लक्ष्मण अनुस-, अनुसरण कर रहे हैं विश्वामित्र का, और ये पिक्चर दिखाना चाह रहा है कि जितने भी जंगल में ऐसे राक्षस हैं जो कि तपस्या करने वाले तपस्वियों का, अ, तप भंग करने की कोशिश करते हैं, ये उनका नाश करने जा रहे हैं। और उस समय उस सीन को दर्शाया गया कि सभी जानवर इन्हें छुप कर देख रहे हैं और पेड़ों के पीछे से उन जानवरों की थोड़ी-थोड़ी आकृति दर्शाई गई है। तो पेड़ों के पीछे से उनका आधा शरीर दिखाई दे रहा है। बाईं ओर एक लोमड़ी, दाईं ओर एक शेर का चित्र कलाकार ने बड़ी दक्षता से अंकित किया है, जो केवल घने जंगल में छिपे पशुओं को ही प्रदर्शित नहीं करता, बल्कि दो राजकुमारों के अद्भुत साहस के भावनात्मक मूल्यों को भी दर्शा रहा है कि शेर छुपकर देख रहा है, लोमड़ी भी छुपकर देख रही है। तो वो बेसिकली शेर और लोमड़ी जानवर नहीं बल्कि उनकी क्वालिटी क्वालिटी को आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि राजा कितना पावरफुल है जो उस समय वन की ओर निकल रहा है कि शेर जैसे जानवर भी छुपकर दे, देख, देख रहे हैं। दृश्य में बहुत सारे पशुओं का अंकन है। कपट वेश में राक्षस संभावित रहस्य को शामिल करता है और बहुत सारे राक्षस भी उस दृश्य में दिखाई गए हैं। ठीक है, तो बस यही था किसके बारे में, बसोहली चित्रकला के बारे में। और ये जो रामायण शांगरी है, जो रामायण की श्रृंखला है, इसमें हमें दो महत्वपूर्ण चित्र जो है दिखाई देते हैं। एक जिसको ये क्या बोल रहा है, अयोध्या कांड, अयोध्या कांड में जिसमें दिखा रहा है किस तरह से राम और लक्ष्मण जो है वो वनवास पर जाने के लिए दान दे रहे हैं। सीता और अन्य लोग पूरे एक अलग ही गंभीर भाव भंगिमा के साथ खड़े हैं। दूसरा हमें दिखाई दे रहा है राम और लक्ष्मण जो है वो विश्वामित्र का अनुसरण करते हुए वन की ओर जा रहे हैं। राम लक्ष्मण द्वारा विश्वामित्र का अनुकरण या अनुसरण, हम्म, ठीक है, ओके। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, बस इतना ही हमारे काम का, बाकी कंटेंट हमको कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। ये स्टोरी जब आपने पढ़ लिया तो आपके दिमाग में ऑलरेडी सेट हो जाएगी। ठीक है, अब आ जाते हैं गुलेर शैली, थोड़ा सा इसको पढ़ के आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और पढ़ना है कांगड़ा और फिर खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिए आप लोग, क्या, गुलेर शैली। गुलेर शैली के बारे में क्या बता रहा है ये देखते हैं हम। ओके, गुलेर चित्रकला शैली 18वीं शताब्दी के आरंभिक दौर में बसोहली शैली में पूर्णतः बदलाव आया। बोल रहा है कब, एटीन सेंचुरी यानी 1701 के आसपास। ठीक है, 18वीं शताब्दी, 18वीं शताब्दी का आरंभिक दौर, का आरंभिक दौर। तो ये वो टाइम पीरियड था 1701 जब बसोहली चित्रकला शैली में एकदम से चेंजेस दिखाई दे रहे हैं। तो जो बसोहली चित्रकला शैली में बदलाव दिखाई दिया था, इससे गुलेर कांगड़ा का दौर प्रारंभ हुआ। यही वो टाइम पीरियड है जब बसोहली चित्रकला शैली में अचानक से कुछ चेंजेस आए जो उसमें ऐड हुए, और वही हमें किस रूप में दिखाई देंगे आगे गुलेर, और उसका भी डेवलप फॉर्म दिखाई देगा कांगड़ा चित्रकला शैली के रूप में। कांगड़ा के उच्च शाही परिवार के राजा गोवर्धन चंद के संरक्षण में यह दौर सबसे पहले गुलेर में दिखाई दिया। अब यहाँ पर कौन सा रूलर है जिसके संरक्षण में हमें ये दिख रहा है? तो बोल रहा है गोवर्धन चंद। क्या नाम था राजा? राजा गोवर्धन चंद के संरक्षण में। ओके, तो ये किसके संरक्षण में हमें दिखाई देता है? राजा गोवर्धन चंद के संरक्षण में। जो गोवर्धन चंद बाद में आपको कांगड़ा में दिखाई देंगे। इनिशियली यहाँ पर थोड़ा सा समझिएगा, टाइम पीरियड बताइए 1744 से 73 तक का, आप कैसे भी ध्यान रख लो, 50 से लेके 70 तक की रख लो, 1750 से 70। मैं इसलिए मैं चाहती नहीं हूँ कि ज़्यादा इसको हम कॉम्प्लिकेट करें क्योंकि ज़रूरत नहीं है, हमारे काम का नहीं है ये डेटा वेटा, तो इसलिए उसको हटाओ। बस इतना ध्यान रखो कि आगे चलकर कांगड़ा का एक शाही परिवार हमें दिखाई देता है गोवर्धन चंद का, लेकिन पहले ये गोवर्धन चंद के संरक्षण में कहाँ पर गुलेर में ये विकसित होगा। तो बोल रहा है कि गोवर्धन चंद के संरक्षण में ये दौर सबसे पहले गुलेर में दिखाई देगा। ओके, गुलेर शैली के कलाकार पंडित शिव और उनके पुत्र मानक और नैन सुख को इस शैली के एक नवीन रूप देने का श्रेय दिया जाता है। इनका ही नाम याद रखिएगा। जैसे कि हमने देखा था थोड़ी देर पहले कि किस तरह से गोस्वामी बोल रहे थे कि ये जो चित्रकला शैली विकसित हो रही है पहाड़ी चित्रकला शैली के आरंभिक चरण में किसका ज़्यादा योगदान था, पंडित शिव का। तो यहाँ पर राइटर यही बोल रहा है कि जो गुलेर चित्रकला शैली है, इस चित्रकला शैली में महत्वपूर्ण योगदान किसका रहता है, पंडित शिव का, और उसकी पूरी की पूरी जनरेशन हमें इसमें इन्वॉल्व होते हुए दिखाई देती है। तो पंडित शिव उनके पुत्र थे मानक और नैन सुख, आगे चल के उनके पोते और परपोते वो सब भी इस दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठाएंगे। तो इनके जो महत्वपूर्ण चित्रकार थे वो हमें कौन दिखाई देते हैं चित्रकार के रूप में? पंडित शुक, सॉरी पंडित शिव और उनके पुत्र मानक व नैनसुख, इनके टाइम पीरियड में हमें विकास दिखाई देता है किसका, इस चित्रकला शैली का। बाकी इनकी पूरी जनरेशन इसमें इन्वॉल्व रहेगी, ठीक है। अब बस इनके बारे में ही बताता है कि आ, ये जो थे पंडित शिव और इनका परिवार, इनको श्रेय दिया जाता है इसको एक नवीन रूप देने का, गुलेर चित्रकला शैली को, जो पूर्व कांगड़ा या गुलेर कांगड़ा कलम के नाम से जानी जाती है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जो गुलेर शैली है ये कांगड़ा शैली का इनिशियल फेज है, यही डेवलप होके कांगड़ा शैली के रूप में जाना जाएगा। तो गुलेर शैली को हम और भी नाम से जानते हैं, इसे पूर्व कांगड़ा कहा जाता है, यानी कांगड़ा शैली का जो विकसित रूप है उससे पहले का, तो इसे पूर्व कांगड़ा या फिर गुलेर कांगड़ा कलम के नाम से जाना जाता है, क्योंकि गुलेर कांगड़ा मतलब उन दोनों का मिक्सचर, मतलब ये इनिशियल फेज है, या गुलेर कांगड़ा कलम के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। थोड़ा सा आपको ये ध्यान रखना है। आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट ये क्या बोल रहा है, बसोहली की सुस्पष्ट जीवंतता की तुलना में यह अधिक परिष्कृत, सहज और सुंदर शैली है। अब बसोहली से कंपेयर करें तो बसोहली तो इनिशियल स्टेज था ना, तो उसके कंपेयर ये क्या हो जाएगी, उसके कंपेरेटिवली ये परिष्कृत है, बहुत सुंदर शैली है। नैनसुख शिव का जो बेटा था, जो जसरोटा के राजा बलवंत सिंह का दरबारी चित्रकार था, को सुस्पष्ट रूप से इस शैली को आकार देने का श्रेय जाता है। तो बोल रहे हैं कि इसमें इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, किसका, नैनसुख का। उसने इस चित्रकला शैली को काफ़ी ज़्यादा एक बोल सकते हैं परिपक्व रूप दिया, जबकि मानक, जिन्हें मनकू के नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने इस शैली का आरंभ किया था। तो इसके जो शिव के दोनों बेटे थे ना, मानक, इसने इस शैली का आरंभ किया था, ठीक है। किसका, गुलेर चित्रकला शैली का आरंभ, और इसे बोलते हैं कि इसने इसको परिपक्व रूप दिया था, सॉरी, इसने इसको परिपक्व परिपक्व रूप दिया था, ठीक है। समझ में आ गया। चलो आगे बढ़ जाते हैं। सत्रह सौ अस्सी में इस शैली का सबसे परिपक्व रूप कांगड़ा में पहुंचा, यही डेवलप होकर आगे चल के कांगड़ा में हमें मूव करते हुए दिखाई देता है। इस प्रकार कांगड़ा शैली बसोहली की प्रशाखा के रूप में चंबा और कुल्लू में फैल गई, ठीक है। ये थोड़ा सा एक पिक्चर यहाँ पर आपको दर्शा रहा है। मानक और नैनसुख के पुत्रों और प्रपुत्रों, बोल रहा है कि शिव के बच्चे थे मानक और नैनसुख। मानक और नैनसुख के आगे के भी जो बच्चे हुए, बेटे हुए या पोते हुए या परपोते हुए, उन्होंने अनेक केंद्रों में चित्रण काम किया, चित्रण का काम किया, यानी इनकी पूरी की पूरी जनरेशन अलग अलग क्षेत्रों में चित्र बना रही है और इन्हें इन पहाड़ी चित्रों को परिष्कृत रूप देने का श्रेय दिया जाता है। यानी मानक नैनसुख के जो आगे जनरेशन आती है उन्होंने इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। सभी पहाड़ी चित्र शैलियों में गुलेर की परंपरा सबसे अधिक लंबे समय तक प्रभावी रहा। तो बाकी चित्रकला शैली जैसे आपने इसके पहले देखा बसोहली, या आगे आप देखेंगे कांगड़ा, तो बोले कि जितनी भी ये हमें पहाड़ी चित्रकला शैलियां दिखाई देती है इनमें सबसे अधिक लंबे समय तक किसका प्रभाव बना रहा, गुलेर चित्रकला शैली का। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है, सबसे अधिक सबसे अधिक लंबे समय तक ये क्या बने रहे, प्रभावशाली बना रहा। ठीक है, बाकी चित्रकला शैली जो थी उसके कंपेरेटिवली इसका जो एक टाइम पीरियड है या इसका जो प्रभाव है काफी लंबे समय तक बना रहा। प्रभाव का मतलब है जैसे कोई चित्रकला शैली का ओरिजिन हुआ, फिर बाद में उसने अपनी आइडेंटिटी खो दी, कुछ समय के बाद से कोई नई चित्रकला शैली का विकास हो गया, बोल रहा है इसका प्रभाव हमें लंबे समय तक दिखाई देता है। ठीक है, फिर बोल रहा है कि आ, ओके आ, सभी पहाड़ी चित्र शैलियों में गुलेर की परंपरा सबसे अधिक लंबे समय तक प्रभावी रही। इसके साक्षात प्रमाण हरिपुर गुलेर में कलाकार है जो राजा दलीप सिंह के राज्यकाल में कार्य कर रहे थे। बोल रहे कि ये जो राजा दलीप सिंह जो आपके पंजाब वाला क्षेत्र था, सिख राज्य था, उस सिख राज्य के सॉरी सिख राज्य से संबंधित ये क्षेत्र था। और बोल रहा है कि यहाँ पर हम देखते हैं कि राजा दलीप सिंह जो है उसके राज्यकाल में भी यहाँ पर कई सारे हमें इस तरह के चित्रकार दिखाई देते हैं जो कि इसका एक प्रमाण दिखा रहे हैं कि लंबे समय तक ये इस क्षेत्र में प्रभावी बना रहा, क्योंकि वो जो उस राजा के दरबार में चित्रकार थे वो इसी चित्रकला को रिप्रेजेंट कर रहे थे। ठीक है, फिर बोल रहा है दिलीप सिंह और उसके पुत्र बिशन सिंह के छवि चित्र अस्तित्व में है जो 1730 के पूर्व के हैं, अर्थात गुलेर गुल सॉरी गुलेर कांगड़ा दौर आरंभ होने के पूर्व के हैं। बिशन सिंह अपने पिता दलीप सिंह के कार्यकाल में ही मृत्यु को प्राप्त हो गए थे, इसलिए उनके छोटे भाई गोवर्धन चंद सिंहासन पर बैठे जो इस चित्रकला शैली के बदलाव के साक्षी बने। ठीक है, गोवर्धन अभी आप पढ़कर आ रहे हैं, वो इस चित्रकला शैली के साक्षी बनते हैं। 1730 में चित्रित गीत गोविंद श्रृंखला मानक की सबसे सुंदर अद्भुत रचना है, जिसमें बसोहली शैली के तत्व भी समाहित हैं। इसमें प्रचुर मात्रा में भौरों के पंख के झालर का उपयोग किया गया, जो सबसे आकर्षण है। बोल रहे कि जो मानक है ना, जिसके बारे में अभी आप पढ़ रहे हो, उस मानक चित्रकार की सबसे अच्छी चित्रकला क्या दिखाई देती? गीत गोविंद श्रृंखला। इसने गीत गोविंद श्रृंखला, श्रृंखला मतलब पूरे के पूरे उस चित्र को, उस पूरी की पूरी स्टोरी को वहां पे चित्रित किया, जिससे उसको श्रृंखला का नाम दिया जा रहा है। तो इसके द्वारा जो एक महत्वपूर्ण चित्रकारी की गई थी वो क्या थी? गीत गोविंद श्रृंखला।
ठीक है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। और इसमें एक चीज हम और देख रहे हैं कि इसने झालर के रूप में किसका प्रयोग किया है, तो यहाँ पर यही बोलता है राइटर कि जो भौरे होते हैं उनके पंखों की झालर का उपयोग किया है, जो सबसे ज्यादा आकर्षण है, आकर्षक है इस चित्रकारी में। ठीक है, ऐसा प्रतीत होता है कि नैनसुख ने अपने गृह नगर गुलेर को छोड़ दिया था। ये जो नैनसुख है, हमें पता लगता है कि ये गुलेर को छोड़ के मूव कर जाता है, ऐसा हमें लगता है, राइटर बोलता है। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने आरंभ में मियाँ जोरावर सिंह के लिए काम किया था, जिनके पुत्र और उत्तराधिकारी बलवंत सिंह थे, जो उनके मुख्य संरक्षक बने। नैनसुख द्वारा बलवंत सिंह के जीवन पर बनाए गए मशहूर चित्रों का ऐसा दृश्यात्मक अभिलेख है जो उनके जीवन को प्रतिबिंबित बिंबित करता है। बोल रहा है कि हमें पता लगता है कि जो नैनसुख है वो वो क्षेत्र छोड़कर चले गए थे। हमें कैसे पता लगता है? क्योंकि वो जिसकी चित्रकारी कर रहे हैं बलवंत सिंह, वो जो दूसरे क्षेत्र के राजा हैं, और हमें पता लग रहा है जब नैनसुख चित्रकार गुलेर को छोड़ के जा रहे हैं बलवंत सिंह के दरबार में, तो वो अपने संरक्षक बलवंत सिंह की बहुत सारी दरबारी चित्र को चित्रित करते हैं। ठीक है, आ, तो उन्होंने बलवंत सिंह के जीवन पर काफ़ी सारे चित्रों को बनाया था और बलवंत सिंह को अलग-अलग गतिविधियों में व्यस्त दिखाया, आ, दिखाया। तो ये बोल रहा है कि हमने नै, जो नैन सुख है ना, उसके द्वारा जो बहुत ज़्यादा चित्रकारी देखी वो किसकी देखी देखी तो राजा बलवंत सिंह के गतिविधियों को चित्रित किया था इसने, के गतिविधियों को इसके द्वारा चित्रित किया गया था। ठीक है, समझ में आ गया। और बलवंत सिंह क्योंकि गुलेर का नहीं था तो हमें पता लग रहा है कि ये गुलेर से पक्का मूव कर गए थे। ठीक है, जैसे कि स्नान गृह में आ, नहा रहे हैं बलवंत सिंह, वो दर्शा रहे हैं, ये पूजा करते हुए उन्हें दिखा रहे हैं, इमारत का निरीक्षण करते हुए कोई इमारत बनी है, राजा है, जा रहा है, देख रहा है कैसी बनी है, ठीक बनी है, नहीं बनी है। शीत ऋतु में कंबल लपेटकर तंबू के, तंबू के, तंबू में बैठे हुए कलाकार ने अपने संरक्षक को कृतार्थ करने के जुनून में हर संभव अवसर को चित्रित किया, यानी कि जो उसका संरक्षक है बलवंत सिंह, उसको थोड़ा सा आभार दिखाने के लिए उसके हर एक चीज को इसने चित्रित करने की कोशिश की है। नैनसुख छवि चित्र बनाने में बहुत प्रतिभाशाली थे, जो बाद में पहाड़ी शैली की मुख्य विशेषता बनी। उनकी रंग पट्टिका कोमल हल्के रंगों की होती थी, जिसमें श्वेत और धूसर रंगों का साहसिक विस्तार था। तो बोल रहे हैं कि छवि चित्रण में हमें नैनसुख काफी ज्यादा बोल सकते हैं परिपक्व स्तर के चित्रकार दिखाई देते हैं। ठीक है, तो छवि चित्रण में ये बहुत ज्यादा योग्य थे। मतलब छवि चित्रण का मतलब है कि एग्जैक्टली तुम जैसे दिखते हो ऐसे ही तुम्हारी चित्र बना दे। ठीक है, तो वो इनकी एक क्वालिटी थी। चलो आगे बढ़ जाते हैं। मनकू ने भी, मनकू कौन है आपको पता लग गया, इसके लिए इस तरह से प्यार से बोला जा रहा है इसको मनकू। मनकू ने भी अपने उत्साही संरक्षक राजा गोवर्धन चंद और उनके परिवार के अनेक छवि चित्र बनाए। तो ये वहीं रहे थे, गुलेर में ही रहे थे। और गुलेर में कौन इन्हें संरक्षण दे, दे रहा था? तो गुलेर में इन्हें संरक्षण दे रहे थे गोवर्धन चंद। तो बोल रहा है कि जो मनकू है ना, या फिर जो मानक है, इसने अपने राजा के, इसके द्वारा मूव कर गया था दूसरी जगह, तो बलवंत सिंह जो इसका राजा था उसकी चित्रकारी करते हुए नजर आई। दोनों ही छवि चित्रण के लिए काफी महत्वपूर्ण चित्रकार या कलाकार माने जाते हैं, ठीक है। तो बस इतना ही काफ़ी है, उसमें इतना ज़्यादा डिटेल में जाना नहीं। अब आ जाते हैं कांगड़ा शैली के बारे में, थोड़ा थोड़ा यहाँ से आपको कंटेंट निकालते हुए आगे चले जाना है, ठीक है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट अगली शैली जिसका नाम है कांगड़ा चित्रकला शैली। कांगड़ा चित्रकला शैली, ओके, ये सबसे ज़्यादा विकसित रूप दिखाई देता है किसका, पहाड़ी चित्रकला शैली का। जो इनिशियल स्टेज था वहां से लेके डेवलप स्टेज में यहाँ पर ये पहुंच जाता है फाइनली, ठीक है। ओके, कांगड़ा चित्रकला शैली क्या बोल रहा है ये, कांगड़ा क्षेत्र में चित्रकला एक विशिष्ट शासक राजा संसार चंद के संरक्षण में पल्लवित हुई। रूलर्स के नाम थोड़ा सा ध्यान रख लो, तीन ही दो चित्रकला शैली किसका नाम बता रहा है, संसार चंद। टाइम पीरियड क्या है, 1775 से 1823। आप ऐसे मत याद करो, आप ऐसे याद करो 1780 से 1820 ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर बोल रहा है रूलर का नाम बता रहा है संसार चंद, ठीक है। तो ये कब फल फूल रही है, राजा संसार चंद के टाइम पीरियड में, राजा संसार चंद के टाइम पीरियड में कब से कब तक, 1780 से लेके 1820, ऐसे मान लो आप लोग, एग्जैक्ट वो जरूरत नहीं, बस अगर थोड़ा सा ये भी मैं मना कर देती, सिर्फ इतना इसलिए मैं बोल रही हूँ ताकि आपको पता रहे कि ये शैली का जब विकास हो रहा है तो नॉर्थ इंडिया में कौन से रूलर रूल कर रहे हैं। अब 1720, 1780 से 1820 अगर आप देखो तो ये वो टाइम पीरियड है जब ब्रिटिश जो है इंडिया के अलग अलग क्षेत्रों को कॉन्कर करना चालू करेंगे, है ना। सत्रह सौ सत्तावन battle of Plassey, 1764 battle of Buxar, 1707 Aurangzeb की मृत्यु हो गई, मुगल एम्पायर टूट रहा है, बंगाल, अवध, हैदराबाद, मराठा छोटे छोटे राज्यों का अस्तित्व हो रहा है। तो कांगड़ा शैली का विकास किस समय हो रहा है, उस समय इंडिया के बाकी रीजन्स में क्या चल रहा है, वो थोड़ा सा पता रहने के लिए बस ये टाइम पीरियड ना थोड़ा सा एवरेज याद कर लिया करो, बहुत डिटेल में इसको याद करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, क्या बोल रहा है, कांगड़ा क्षेत्र में चित्रकला एक विशिष्ट शासक राजा संसार चंद के संरक्षण में पल्लवित हुई। ऐसा माना जाता है कि जब <coughs> गुलेर के राजा प्रकाश चंद आर्थिक तंगी के कारण मतलब बोल रहे हैं गुलेर के जो आगे राजा हुए, गोवर्धन चंद के बाद आगे उनकी जो जनरेशन चली उसमें गुलेर के एक राजा दिखाई देते हैं जिनका नाम था प्रकाश चंद। इकोनॉमिकली वो थोड़े से जब वीक हुए तो आर्थिक तंगी के कारण अपनी चित्रशाला को सहेज कर नहीं रख पा रख पाए। चित्रशाला एक ऐसी जगह जहाँ पर बहुत सारे चित्रकार रहकर इनोवेशंस करते हैं, नई नई चित्रकारी बनाते हैं, तो उन चित्रकारों को आपको संरक्षण देना पड़ता है ना, उनका भरण पोषण करना पड़ता है। तो बोल रहे हैं कि गुलेर के जो राजा थे जिनका नाम था प्रकाश चंद, जब वो आर्थिक रूप से तंगी के कारण अपने चित्रकारों को नहीं सहेज पाए तो ऐसी स्थिति में उनके मुख्य कलाकार मनकू और उनके पुत्रों ने कांगड़ा के राजा संसार चंद का आश्रय ले लिया। तो ये जो मनकू जिसके बारे में अभी आपने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, ये यहाँ से मूव कर जाएंगे और ये महा यहाँ से मूव कहाँ कर जाते हैं? कांगड़ा की तरफ, ये ध्यान रखना है। और वही नैनसुख किधर मूव कर जाते हैं? बलवंत सिंह जो राजा थे उनके क्षेत्र में, ठीक है। तो ध्यान रखना है, मानक और उनके पुत्र गुलेर से स्थानांतरित हो कहाँ चले जाते हैं? कांगड़ा के राजा, कांगड़ा के राजा के यहाँ संरक्षण, ठीक है, समझ में आ गया। चलो आगे बढ़ जाते हैं। क्या बोल रहा है ये? ऐसा माना जाता है कि जब गुलेर के राजा प्रकाश चंद उन्हें संरक्षण नहीं दे पाए तो वो वहां से निकल गए। किधर चले गए? कांगड़ा चले गए। और कांगड़ा जाने के बाद ऑलरेडी उनके पास में गुलेर चित्रकला का बहुत अच्छा ज्ञान था, है ना, वहां पर उनका इंपॉर्टेंट रोल था। अब ये जब कांगड़ा में आएंगे तो उसी को एक नया विकसित रूप दे देंगे। संसार चंद दस वर्ष की आयु में सिंहासन पर बैठे। संसार चंद के बारे में बता रहा है बैकग्राउंड। इस साम्राज्य की महिमा उनके दादा घमंड चंद के द्वारा स्थापित की गई थी। यानी जो कांगड़ा है, यहाँ पर जो शासक थे, जो साम्राज्य स्थापित किया गया था कांगड़ा का छोटा सा राज्य, वो आ, संसार चंद के दादा जिनका नाम था घमंड चंद, उनके द्वारा स्थापित किया गया था। वो कटोच साम्राज्य के शासकों से संबंध रखते थे। मतलब बेसिकली इनका बैकग्राउंड क्या था वो बता रहा है, जो इस क्षेत्र में लंबे समय तक राज्य करते रहे, ठीक है। तो आ, संसार चंद जो है आ, द्वारा संरक्षण दिया गया था, ठीक है। और इस साम्राज्य की किसने स्थापना की थी या कटोच वंशज की स्थापना किसने की थी? इनके दादा घमंड चंद ने, ठीक है। फिर बोल रहा है कि सत्रहवीं शताब्दी में जहांगीर ने कांगड़ा को अपने अधिकार में कर लिया, इसीलिए मैं बोल रही थी थोड़ा सा टाइम पीरियड याद रखिएगा।
ये टाइम पीरियड क्या बोल रहा है? 1780। ये सत्रहवीं शताब्दी तो नहीं है। सत्रहवीं शताब्दी का मतलब क्या हो गया? 1601। तो हमें औरंगजेब का टाइम पीरियड कब दिखाई देता है? 1600 के एंड से लेके 1707 तक। तो बोला कि औरंगजेब ने जब वो रूल कर रहा था यहाँ पर, तो औरंगजेब ने सत्रहवीं शताब्दी में कांगड़ा को, इस क्षेत्र को अपने नियंत्रण में कर लिया था, अपने अपने कब्जे में कर लिया था। <coughs> तो जब वो इस क्षेत्र को अपने कब्जे में कर लेगा तो क्या होगा, वो जो वहाँ का शासक था जिसका नाम था घमंड चंद, जिसने इसकी नींव रखी थी, उसको जागीरदार बना देता है वहाँ का। और तो अपने अधिकार क्षेत्र में करने के बाद घमंड चंद को उसने जागीरदार बना दिया। जैसे ही मुगल शासक का पतन हुआ 1707 में, औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल एम्पायर धीरे धीरे डिक्लाइन होने लगता है। राजा घमंड चंद ने मुख्य अधिकार क्षेत्र को अपने अधीन कर लिया। वो वापस से अपना वही वर्चस्व की स्थिति प्राप्त कर लेता है और व्यास नदी के किनारे बसे तीरा सुजानपुर शहर को अपनी कैपिटल बना ली और उत्तम स्मारकों का निर्माण किया, उन्हें कलाकारों के लिए चित्रशाला का रखरखाव भी किया। तो यहाँ पे घमंड चंद के बारे में बता रहा है, क्या बोलते हैं, राजा घमंड चंद के द्वारा इस राज्य की नींव कुछ समय के लिए औरंगजेब द्वारा औरंगजेब द्वारा <coughs> सॉरी कांगड़ा क्षेत्र पर नियंत्रण <coughs> स्थापित, लेकिन मुगल्स के पतन के बाद या मुगल साम्राज्य, वही 1707 के बाद मुगल साम्राज्य के पतन पश्चात यह क्षेत्र के पतन पश्चात यह क्षेत्र पुनः घमंड चंद के के नियंत्रण में तथा व्यास नदी के किनारे व्यास <coughs> सॉरी अनेक स्मारक का निर्माण और चित्रशाला को संरक्षण और चित्रशाला को क्या दे रहे थे ये लोग? संरक्षण दे रहे थे, संरक्षण दिया गया। डन। चलो आगे बढ़ जाते हैं। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर राइटर? आ, राजा संसार चंद ने, अब वापस जाते हैं संसार चंद के बाद में, जिसके टाइम पीरियड में डेवलप हो रहा है ये। घमंड चंद तो उनके दादाजी थे। संसार चंद ने आसपास के सभी पहाड़ी राज्यों में कांगड़ा के प्रभुत्व को स्थापित किया। संसार चंद ने इसको और मजबूत किया। तो कांगड़ा क्षेत्र में उसके दादा ने नींव रखी थी, उसको और ज़्यादा एक्सपांड किया, अपनी स्थिति को मजबूत किया। उनके संरक्षण में तीरा सुजानपुर एक बहुत उन्नत केंद्र के रूप में उभरा। तीरा सुजानपुर बेसिकली इन लोगों का कैपिटल हुआ करता था। आरंभिक दौर में कांगड़ा कलम के चित्र आलमपुर में विकसित हुए। कांगड़ा कलम समझ में आ गया, ये जो आपका गुलेर था उसके आगे वाला। तो बोल रहे कि इनिशियली कांगड़ा कलम के जो चित्र हैं वो आलमपुर में विकसित हुए और सबसे परिपक्व चित्र नातौन ना सॉरी नादौन में चित्रित हुए। ये क्षेत्र की बात बता रहा है कि कांगड़ा में ही जो आलमपुर है, नादौन है, ये वो क्षेत्र है जहाँ पर कांगड़ा चित्रकला शैली डेवलप होते हुए दिखाई दे रही है। इसका कोई मतलब नहीं बनता है, मैं ज़्यादा इतना फैक्ट नहीं दूंगी क्योंकि काम का नहीं, काम का रहता तो मैं डेफिनेटली आपको कराती। बस थोड़ा सा देख लो, ये जो चित्रकला विकसित होती है वो व्यास नदी के किनारे दिखाई देती है। ये जितने भी केंद्र आप पढ़े हैं, चाहे आपने नादौन पढ़ा चाहे आपने आलमपुर पढ़ा, ये सभी केंद्र व्यास नदी के किनारे बसे हुए थे। तो इसीलिए डायरेक्टली मैंने यहाँ पर आपको लिखवा दिया है व्यास नदी का नाम कि व्यास नदी के किनारे ही इनके द्वारा चित्रशाला विकसित की गई और इस चित्रशाला के आगे संरक्षक बने संसार चंद। संसार चंद ने व्यास नदी के किनारे अनेक केंद्रों में चित्रकारों को संरक्षण दिया, जिसकी वजह से उन व्यास नदी के किनारे हमें कांगड़ा चित्रकला विकसित होते हुए दिखाई देती है। अब ये चित्रकला में बहुत सारे जो भगवान कृष्ण हैं उनके जीवन से संबंधित चित्र चित्रित होते हुए दिखाई देती हैं। मुख्य कांगड़ा में बहुत थोड़े से चित्र बने हैं। बोल रहे कि मेन जो कांगड़ा है ना वहां पर तो इतने चित्र नहीं दिखाई दे रहे, लेकिन व्यास नदी के किनारे अन्य जो क्षेत्र हैं वहां पर ज्यादा इस चित्र कला से संबंधित चित्र दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, आगे बोल रहे हैं संसार चंद्र का पुत्र होता है जिसका नाम था अनिरुद्ध चंद। उसने भी कला को संरक्षित किया और कई बार अपने दरबारियों के साथ उसका चित्रण देखा जाता है। अगर देखा जाए तो कांगड़ा शैली सबसे अधिक काव्यात्मक और गीतात्मक भारतीय शैली है जो स्थायी सुंदरता कोमलता के प्रदर्शन में अपना एक महत्व स्थापित करती है। तो इसको इसके लिए यहाँ पर एक टर्म यूज कर रहा है कि ये किस तरह की शैली है, काव्यात्मक और गीतात्मक भारतीय शैली है। तो ये ध्यान रखना है कांगड़ा शैली के बारे में, काव्यात्मक और गीतात्मक, मतलब काव्य और जो गीत है उनको ये रिप्रेजेंट कर रही है चित्रों के फॉर्म में। तो काव्यात्मक और गीतात्मक भारतीय शैली हमें किस रूप में दिखाई देती है? कांगड़ा शैली के रूप में, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। अब इस कांगड़ा शैली के बारे में कुछ और चीजें बता रहा है कि महीन रेखाएं दिखाई देती हैं, इसमें चटक रंगों का प्रयोग किया है, जो भी अलंकरण किया है, सजावट किया गया, उसमें बारीकी देखी जा सकती है। महिला की आकृति में चित्रों को किस तरह से दर्शाया गया, माथे से लेकर नाक तक एक सीधी रेखा खींच दी जा रही है। और ये सब कांगड़ा शैली की मुख्य चारित्रिक विशेषताएं हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रख लेना है, कांगड़ा शैली की मुख्य चारित्रिक विशेषताओं में क्या-क्या देखा जा रहा है, एक एक पॉइंट देख लीजिए आप। महीन रेखा, चटक रंग, अलंकरण में बारीकी। महीन रेखा, चटक रंग, अलंकरण में बारीकी, अलंकरण में बारीकी, और क्या था? आ, महिलाओं की जो आकृति बनाई जा रही है चेहरे के माथे से लेके नाक तक एक रेखा के रूप में। तो ये जो आप पहले पढ़कर आए बसोहली और अभी पढ़ा है कांगड़ा, इन दोनों की चारित्रिक विशेषताएं थोड़ा सा ध्यान रखना है, दो चार पॉइंट्स आप याद रखिए बस, बहुत है, इतना ज़्यादा डिटेल में जाने की वैसे भी ज़रूरत है नहीं, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब इनके सब्जेक्ट्स क्या थे, तो महत्वपूर्ण विषय जैसे आपने पढ़ा था बसोहली के, वैसे इनके महत्वपूर्ण विषय क्या थे, महत्वपूर्ण विषय यानी किन विषयों पर ये चित्रकार चित्र बनाया करते थे। तो महत्वपूर्ण विषय में हमें दिखाई देता है भागवत पुराण, गीता सॉरी गीत गोविंद, आ, नल दमयंती, बिहार सतसई, रागमाला, बारहमासा। बारहमासा मैंने आपको बता रखा था कि किस तरह से बता रखा है इस किताब में कि बारह महीने, हर महीने में कुछ ना कुछ बदलाव आता है और जो हर महीने में बदलाव आता है वो बदलाव ह्यूमंस की लाइफ में भी इम्पैक्ट दिखाई देता है, यानी कि महीने के बदलाव से आपके मन स्थिति में भी काफ़ी सारे बदलाव आते हैं। तो वो क्या-क्या चेंजेस आते हैं ना, वो इस किताब में बताया गया और इस किताब को चित्रित करना इनका एक महत्वपूर्ण विषय रहा है, किसका, कांगड़ा चित्रकला शैली का। तो दो चार थोड़ा सा ध्यान रख लेना, भागवत पुराण, पुराण, गीत गोविंद, रागमाला, बारहमासा, ठीक है। भागवत पुराण, गीतमाला, सॉरी गीत गोविंद, गीत गोविंद, नेक्स्ट क्या हो जाएगा आपका, रागमाला, और लास्ट हो जाएगा हमारा आ, क्या बोलते हैं, हम्म, बारहमासा।
ये सभी इनके महत्वपूर्ण विषय रहे हैं। समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, कई अन्य चित्रों में संसार चंद और उनके दरबार का लेखा जोखा समाहित है। संसार चंद को नदी किनारे बैठे, मतलब बोल रहे हैं कि कुछ अन्य विषय भी हैं। अन्य विषय जो है जिसमें दिखाई दे रहा है संसार चंद और उनके दरबारी जो है उनको दर्शाया जा रहा है। तो यहाँ पर अन्य विषय भी डाल देते हैं। अन्य विषय संसार चंद और दरबारियों का चित्रण, चित्रण हमें दिखाई देता है। ठीक है, तो यहाँ पर यही बता रहा है कि उनके दरबार का चित्रण किस तरह से क्या क्या कर रहे हैं वो सब यहाँ पर दर्शाया गया है। इतना हमारे काम का है नहीं। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं। संसार चंद के राज्यकाल में कांगड़ा शैली के चित्र अन्य पहाड़ी राज्यों की अपेक्षा बहुत प्रखर थे, क्योंकि ये डेवलप है, काफी ज्यादा डेवलप था, बहुत विकसित था। उन्होंने व्यापक रा-, व्यापक राजनीतिक शक्ति का प्रयोग किया। गुलेर और अन्य क्षेत्र के कलाकार के साथ एक बड़ी कार्यशाला मदद करने में सक्षम रहे। मतलब ये बोल रहा है कि जो कांगड़ा <coughs> सॉरी जो कांगड़ा क्षेत्र के जो राजा थे, जब वो चित्रशालाएं स्थापित कर रहे थे, चित्रकारों को संरक्षण दे रहे थे, तो आसपास के जो चित्रकार थे उनको भी ये उठा ले रहे थे, मतलब उनको भी अपने क्षेत्र में इनवाइट कर रहे थे, उनके साथ मिलकर बड़ी से बड़ी कार्यशालाएं बना रहे थे। यहाँ पर उसके बारे में बताया गया है। ठीक है, अब भागवत पुराण के चित्रों की श्रृंखला कांगड़ा कलाकारों की सबसे बड़ी उपलब्धि थी। भागवत पुराण जो है ना, ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट इनका विषय रहा है और भागवत पुराण के काफी सारे दृश्य यहाँ पर दर्शाए गए हैं। अ, कृष्ण के जो भी अलग-अलग लीलाएं थी उनको यहाँ पे दर्शाया गया है। कैसे देखते हैं हम वन बाय वन। भागवत पुराण के कई सारे चित्र, ये चित्र उनकी सहज व्यापारिक और व्यवहारिक और असामान्य मुद्रा में आकृतियों के प्रस्तुतिकरण के लिए उल्लेखनीय है। जैसे अभी थोड़ी देर पहले आपने पढ़ा था रामायण के बारे में, किसमें, बसोहली चित्र, अ, कला में हम बोल रहे थे कि रामायण के चित्रों की जो श्रृंखला होती है जिसके लिए शांगरी वर्ड यूज हो रहा है। एग्जैक्टली ऐसे ही यहाँ पर हम देखते हैं कि भागवत पुराण जो कृष्ण की लीलाएं हैं उनको बहुत ज़्यादा डिटेल से दर्शाया जा रहा है। ठीक है, आ, यहाँ पर वन बाय वन कुछ चीज़ें बताई जा रही है, जैसे कृष्ण की लीलाओं का अभिनय का चित्र रस पंचद रस पंचाध्यायी से लिया गया है। ये भागवत पुराण के पांच अध्याय का एक समूह है। तो यहाँ पर क्या आ, कर रहा है, कृष्ण की लीलाओं का, कृष्ण की लीलाओं का चित्रण ठीक है, वो जो भी कर रहे थे। तो कृष्ण की लीलाओं का, लीलाओं के अभिनय का चित्र कहाँ से लिया गया है? चित्र रस पंचध्यायी से लिया गया। पंचध्यायी क्या है? भागवत पुराण के पांच अध्यायों का एक समूह, ठीक है। और उन पांच अध्याय में जो कृष्ण है उनका जो वो टाइम पीरियड जहां पर एक प्रेम रस दिखाई देता है उसको दर्शाने की कोशिश की गई है, ठीक है। पंचध्यायी से लिया गया भागवत पुराण के पांच अध्यायों का समूह, ठीक है। यहाँ पर उसको ही डिटेल से बताया जा रहा है। यहाँ पर जो रस है ना वो प्रेम रस हमें दर्शाया जा रहा है। इसमें हृदय स्पर्शी तरीके से गोपियां जो है कृष्ण के प्रति अपना प्रेम दर्शा रही है। गोपियां कृष्ण के प्रति प्रेम कैसे दर्शा रही है? गोपियां बहुत प्यार करती है कृष्ण को। वो प्रेम शारीरिक प्रेम नहीं, वो मन का प्रेम है ना। और वो कृष्ण उनके सामने रहते तो बहुत खुश रहती है। अचानक से कृष्ण गायब हो जा रहे हैं, मतलब चित्र में दर्शा रहा है ये। अचानक से कृष्ण उनके मध्य से अदृश्य हो जा रहे हैं। फिर उसके बाद से गोपियों का जो वो चेहरा है, मतलब बिल्कुल बुझा हुआ चेहरा, वो दर्शाया जा रहा है। वो बिल्कुल व्याकुल हो जा रही हैं, है ना। तो उनके जाने पे, कृष्ण के गायब हो जाने पे, अदृश्य हो जाने पे जो गोपियों के दुख की पराखास पराकाष्ठा है वो इस चित्र में दर्शाया गया है। विलग हुए कृष्ण की खोज में निष्फल होने पर वो निराश हो जाती हैं। वे व्याकुल होकर हिरण वृक्ष लताओं को संबोधित करते हुए कृष्ण का पता पूछती हैं एक जगह से दूसरी जगह कि कृष्ण कहाँ है, परंतु उन्हें किसी से भी अपने प्रश्न का उत्तर नहीं मिलता है। तो इस तरह की कृष्ण की लीलाओं का वर्णन यहाँ पर किया जा रहा है। उनका ध्यान कृष्ण की स्मृतियों में डूब जाता है। और फिर यहाँ पर देखिए ये चित्र दर्शाया गया है कि किस तरह से ये सारी की सारी गोपियाँ व्याकुल होकर एक जगह से दूसरी जगह पर ऐसे बैठी हुई हैं, ध्यान लगा रही हैं। कृष्ण की जो भी लीलाएं थी उसकी तरफ उनका ध्यान आ, आ, लगाया जा रहा है। और साथ ही एक चीज़ और मैं अभी आपको बताऊंगी कि इसमें ना कई सारी ऐसी कृष्ण की लीलाएं हैं जिसमें कृष्ण को खुद गोपी के रूप में दर्शाया गया है। अभी हम देखेंगे। उनका ध्यान कृष्ण की स्मृतियों में डूब जाता है। गोपियां उन्हें याद करके उनकी लीलाओं की नकल करती हैं। अब उनकी लीलाएं मतलब कृष्ण ने जो जो किया होता है, जैसे हम देखते हैं कि आ, कृष्ण जो है वो आ, गोवर्धन पर्वत को उठाते हैं, सभी को पता है। ये देखिए इस पिक्चर में कि इंद्र देवता बहुत ज़्यादा बारिश करते हैं, पूरा का पूरा जो क्षेत्र था वो डूबने वाला था, तो गोवर्धन पर्वत को अपनी उंगली पे उठा लेते हैं, कानी उंगली पे सब लोग उस पर्वत के नीचे आ जाते हैं। फिर ये देखते हैं कि कृष्ण जी वो जो काला नाग था उसको किस तरह से अपने वश में करते हैं, अपने दोस्तों को उस नाग से बचाते हैं, ये सब चीज़ें। आ, इसके बाद एक दो और ऐसे ही इंसिडेंट थे। तो बस राइटर ये बता रहा है कि कृष्ण जब गोपियों के बीच से एकदम से गायब होते हैं, अदृश्य होते हैं, तो गोपियां व्याकुल होकर उन्हें ढूंढती हैं और फिर ढूंढने के बाद जब उन्हें नहीं मिलते हैं तो कृष्ण की ही जो लीलाएं हैं उनको स्मरण करते हुए, भगवान कृष्ण को स्मरण करते हुए उन लीलाओं की नकल करने लगती हैं जो कृष्ण पहले कर चुके हैं, उन्हीं लीलाओं की नकल करने लगती है। देखिए एक वक्ष वाला दिखा रखा है जिसमें हम देखते हैं कि किस तरह राक्षस का, राक्षसी जो थी उसका, उसका जो है वक्ष से स्तनपान करते हैं कृष्ण और उस राक्षस को किस तरह से मार देते हैं, तो उस दृश्य को भी यहाँ पर दर्शाया गया है। कृष्ण बांसुरी बजाते हैं, वो वाला दृश्य यहाँ पर। तो बेसिकली गोपियां जो कृष्ण कर रहे थे ना, उनकी लीलाएं हैं, उनको स्मरण करते हुए वही एक्ट करने लगती हैं, वो इस पिक्चर में दर्शाया गया है। अब इन सारे इंसिडेंट को यहाँ पर राइटर बता रहा है, मैं वन बाय वन पढ़ देती हूँ। आप में से जिसने भी आ, देखा होगा आ, कृष्ण की लीलाएं, उनको ये सारी स्टोरीज पता होंगी। यहाँ पर क्या बोलोगे, इसमें से कुछ पूतना वक्ष, पूतना बेसिकली राक्षसी थी, और पू, पूतना वध कि उसका किस तरह से कृष्ण ने वध किया था, उस इंसिडेंट की नकल करती हैं। यशोदा द्वारा ओखली से बांधने पर यमला अर्जुन की मुक्ति की, किस तरह यशोदा परेशान होके कृष्ण को बांध दिया करती थी। गोवर्धन पर्वत को उंगली पर उठाकर इंद्र के क्रोध से भारी वर्षा से ब्रजवासियों की रक्षा करना जैसे किया था भगवान कृष्ण ने, उसकी नकल करने लगती हैं। कालिया नाग को वश में करना और कृष्ण की बांसुरी द्वारा सम्मोहित करना गोपियों को, तो खुद एक गोपी कृष्ण की बांसुरी बजाती है और उनकी नकल करती है। गोपियां अलग-अलग पात्रों को चुनकर उनकी दैवीय लीलाओं का अनुकरण करती है। तो बेसिकली जो कृष्ण कर चुके थे उसको ये दर्शाती है, उनकी स्मृति में इस तरह के पिक्चर्स बनते हैं। ठीक है, इसी को ही डिटेल से दिखा रखा है। वही सारी स्टोरी जो है कि एक गोपी पूतना की भूमिका अदा करती है और किस तरह से वो राक्षसी बनी है, दूसरी गोपी जो है उसके वक्ष से स्तनपान कर रही है, फिर पहली गोपी जो है वो इस तरह का अभिनय करती है कि उसकी सांस उखड़ रही है और फिर उसकी मृत्यु हो जाती है। ये सारी चीज़ें दर्शाई गई हैं। एक गोपी जो है वो ओखली बन गई है, दूसरी गोपी कृष्ण बन गई है और एक तीसरी गोपी कपड़ा बन गई है और वो उस पूरे सीन को दर्शा रहे हैं। ठीक है, तो ये बेसिकली इसी यही सब चीज़ें बता रखी है, वो सारी चीज़ों को यहाँ पर डिटेल से बताया गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा, उसी पिक्चर को यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया। आगे बढ़ जाते हैं, अष्ट नायिका या आठ नायिका का चित्रण पहाड़ी शैली का मुख्य विषय रहा है। तो एक और महत्वपूर्ण विषय इनका क्या रहा है, अष्ट नायिकाओं का चित्रण। अष्ट नायिकाएं क्या हैं? नायिका बेसिकली जो आप बोलते हैं आजकल एक्ट्रेस, उसको ही रिप्रेजेंट करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ना एक महत्वपूर्ण हमें चित्र दिखाई देता है अष्ट नायिकाओं का चित्रण, ठीक है। आठ नायिकाएं मतलब अलग-अलग प्रकार की प्रेमिकाओं को दर्शाया गया है और उसमें से एक प्रेमिका को बिल्कुल ही उच्च दर्जा दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, अष्ट नायिकाओं का चित्रण, अष्ट नायिकाओं का चित्रण, ये भी इनका एक महत्वपूर्ण विषय रहा है, ठीक है, अष्ट नायिकाओं का चित्रण। अब ये अलग-अलग तरह की प्रेमिकाओं के बारे में बताया गया है। क्या बोल रहा है, अष्ट नायिका या आठ नायिका चित्रण पहाड़ी शैली का मुख्य विषय रहा है, जिसमें नारी अलग-अलग प्रवृत्ति और भावपूर्ण चित्रण को समाहित करता है कि नारियों के अंदर किस तरह के अलग-अलग भाव होते हैं और अलग-अलग टाइप की जो प्रेमिका होती है उनको दर्शाया जा रहा है। जैसे नाम बताया जा रहा है, आ, ठीक है, इसमें एक है उत्का। उत्का के बारे में बोल रहा है कि वह जो अपने प्रिय के आगमन की संभावना में धैर्य से प्रतीक्षारत है। एक नायिका उत्का बोल रहा है उन्हें कि जो वेट कर रही है बहुत ही पेशेंटली कि हाँ मेरा प्रेमी जल्दी आने वाला है। स्वाधीन भर्तका ऐसी नायिका है जिसका पति उसकी चाह जैसा है, जैसा वो चाह रही थी वैसा उसको वर मिला है, पति मिला है। वासक सज्जा, वह जो समुद्र यात्रा से वापस आए अपने प्रिय का इंतजार कर रही है कि सात समुद्र पार गया था वो आ रहा है और उसके स्वागत के स्वागत के लिए अपना जो सेज होता है उसको फूलों से सजा रही है, ठीक है। कलहांतरिता, ये एक ऐसी नायिका है जो अपने प्रिय के चाहने पर विरोध करती है कि भाई गुस्सा है वो अपने प्रिय से, अपने जो भी उनके आ, क्या बोलते हैं, क्या बोलेंगे, नायक है, उनसे गुस्सा है और गुस्सा होती है और फिर जब वो नायक चले जाते हैं बाद में उसके देर से आने पे पश्चाताप करती है कि अरे कहाँ से कहाँ मैं गुस्सा हो गई। अब भी अष्ट नायिकाओं, जब भी अष्ट नायिकाओं का उल्लेख होता है इसमें से जब जो सबसे प्रिय रही है सारे चित्रकारों की, चित्रकारों को इन आठ नायिकाओं में से एक नायिका बहुत ही प्रिय विषय रहा है जिनका नाम था अभिसारिका। अभिसारिका एक ऐसी नायिका या प्रेमिका थी जो सारी विपत्तियों को पार करके अपने प्रिय से मिलने दौड़ कर जाती है। उसके सामने जितनी भी प्रॉब्लम्स आए उसको दौड़ कर पार कर लेती है। इनमें परिस्थिति की कल्पनाएं बहुत ही विचित्र तरीके से प्रस्तुत की गई है। जुनून के साथ दर्शाया गया है कि वो प्रेमिका के अंदर कितना जुनून था, सारी की सारी परेशानियों को तोड़ते हुए अपने प्रेमी तक पहुंच जाती हैं। दर्शाया गया कि किस तरह से आधी रात में जंगल को पार करके वो अपने प्रेमी से मिलने के लिए जाती हैं। कवि कहता है कि योग लक्ष्य प्राप्ति के ध्येय के कारण ही नायिका रात्रि में घने जंगल से निकलती है, ठीक है। इसी चीज को यहाँ पर दर्शाया गया। इसके अलावा बारह मास जो है चित्र, बारह महीने में किस तरह से आपका प्रेम जो है मानव के अंदर जो अनुभूति है उसमें परिवर्तन होता है वो भी यहाँ पर दर्शाया गया है, ठीक है।
फिर एंड करता है यहाँ पर कि पहाड़ी सॉरी 1780 में कांगड़ा शैली उस समय प्रकाश में आई जब बसोहली शैली की शाखाएं उभरकर अपनी कुछ चारित्रिक विशेषताओं के साथ इन क्षेत्रों में प्रवाहित होने लगी। तो धीरे धीरे कांगड़ा शैली जो है वो हमें इस समय डेवलप होते हुए या फिर लोगों की नज़रों में आते हुए दिखाई देती, कब? सेवनटीन एटीज़ के आसपास, ठीक है। आ, ओके, तो ये था बस, आई थिंक इतना बहुत ज़्यादा है इसमें और कुछ कुछ ऐसा नहीं है जिसके लिए हमें डिस्कस करने की जरूरत है, इतना ही मोर देन इनफ है, ठीक है। तो बेसिकली आज हमने क्या पढ़ा, पहाड़ी चित्रकला शैली, उसके बाद से एंड हो जाता है। इसके बाद देखो कुछ है नहीं, ये वही बाद में आपको चीज़ों को अलग अलग तरीके से बताते हुए आगे बढ़ेगा, ठीक है। आ, ओके, अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है, आप इसको देखिएगा, अगर कोई डाउट होगा नहीं हो पाएगा तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्वेश्चंस भी हम डिस्कस कर लेंगे। अभी तो मैं नहीं क्वेश्चन देख रही हूँ क्योंकि प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम डिस्कस कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने जाना पहाड़ी चित्रकला शैली के बारे में। आ, इसमें से दो इंपॉर्टेंट है, बसोहली इनिशियल स्टेज था, अपरिष्कृत था, गुलो गुलेर जिसको आप बोल सकते हैं ट्रांजिशन जोन था, कांगड़ा परिष्कृत रूप या सुंदर रूप में हमें कला दिखाई देती है। बसोहली के बारे में पढ़ा, बसोहली में ये ध्यान रखना है रामायण या फिर शांगरी के जो इंसिडेंट था वो, गुलेर शैली, और फिर आ जाता है कांगड़ा शैली। कांगड़ा शैली में जो आपका कृष्ण की लीलाओं का वर्णन है जो पंच अध्यायी से लिया गया है, यानी कि भागवत पुराण के पांच अध्यायों का जो समूह है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें किस तरह से गोपियाएं जो हैं वो कृष्ण की स्मृति में उनकी लीलाओं की नकल कर रही हैं। तो ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आपको सेशन इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। जो भी सिंपल तरीका हो सकता है मैं वो आपको डिलीवर करने की कोशिश कर रही हूँ। अगर आप इन चैप्टर का इंपॉर्टेंस पूछेंगे तो बहुत ज़्यादा नहीं है, बस थोड़ा सा ध्यान रखना है ताकि कभी भी कहीं क्वेश्चन पूछ रहा है आपके पास में अच्छी नॉलेज है। जरूरी नहीं है कि ये टॉपिक ही पूछने पर आप इसको रिप्रेजेंट करें। मेंस में, आंसर राइटिंग में, art and culture में कभी कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जितनी ज़्यादा आपकी समझ होगी ना उतना सुंदर वो आंसर होगा, आप उसको चीज़ों से कनेक्ट करते हुए रिप्रेजेंट कर पाएंगे, ठीक है। चलिए फिर आज के सेशन को यही रोकते हैं, मिलते हैं नए सेशन में कुछ इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, रिवीजन करते रहिए। Thank you.